Hello everyone, this is Akash Wangdale और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म जिसे आप कहते हो magnet brains Hindi medium, जहां पर आपको मिलती है क्वालिटी कंटेंट एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब ये कि यहां पर आपको कोई फी नहीं पे करनी होती है और ना ही किसी प्रकार का कोई रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। हमारा सिर्फ एक ही उद्देश्य है, शिक्षित भारत, विकसित भारत और समृद्ध भारत। और स्टूडेंट्स, आज की क्लास बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम बात कर रहे हैं chemical bonding यानी कि रासायनिक आबंधन जो है उसके बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस। इसका पार्ट वन जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप बहुत बढ़िया तरीके से जाकर देख लीजिएगा। यदि कहीं पर कोई डाउट होगा तो प्लीज पूछ लीजिएगा। और अब हम चलते हैं पार्ट टू के क्वेश्चंस के तरफ। मतलब पहला वाला जो पार्ट है उसी को हम क्या कर रहे हैं, बेसिकली कंटिन्यू कर रहे हैं। बड़े ही क्वेश्चंस बड़े इंटरेस्टिंग हैं और आपको ध्यान से देखना है क्योंकि यहां से पूछ लेते हैं बहुत सारे सवाल कई बार JEE और NEET में। चलो भैया, पहला सवाल बहुत शानदार। यहां पर क्या बात हो रही है, एक अणु है जो कि वर्गाकार समतलीय है। आपने कहा सर एक अणु है, ठीक है जी, एक अणु है जो कि वर्गाकार है और समतलीय है, मतलब ऐसा ऐसा बना रहा है, ऐसा ऐसा बना रहा है, वर्गाकार है, समतलीय है, ठीक है। तो भाई सामने से देखोगे तो कैसा दिखेगा, ऐसे ही दिखेगा। यस सर, ऐसा दिखेगा। साइड से देखोगे तो ऑब्वियसली ऐसा दिखेगा। बात समझ में आ गई। तो एक अणु है जो कि बेसिकली वर्गाकार है, समतलीय है, स्क्वायर प्लेनर है और इसके पास में कोई एकाकी युग्म भी नहीं है। वो जो एकाकी युग्म ऐसे बनाते ना मैंने ऐसे ही, ये भी इसके पास नहीं है। इस अणु के साथ किस प्रकार का संकरण जो है वो आपका संबंधित है। तो दो चीजें देखनी है। पहला तो भैया वर्गाकार, पहला तो है आपका वर्गा वर्गा वर्गाकार, ठीक है, समतलीय। पहला जो है वो है भैया वर्गाकार और समतलीय। और दूसरे वाले के बारे में यदि हम बात करते हैं, राइट, तो वो कैसा है आपका, तो एकाकी युग्म नहीं है, मतलब कोई इलेक्ट्रॉन पेयर नहीं है, मतलब इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन का जो युग्म होता है, पेयर होता है, वो फ्री है ही नहीं, नो इलेक्ट्रॉन पेयर लिख दो आप यहां पर, नो इलेक्ट्रॉन पेयर। चलो भैया, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी, ठीक है, खत्म बात, इसको हटा देते हैं अब यहां से। क्या करेंगे, चार प्रकार के हमारे पास यहाँ कंडीशन गिवन है, सबका हम जो है डायग्राम बना लेंगे, जो फोटो मैच हो जाएगी वही क्या होगा, हमारा सही आंसर होगा। चलिए भैया, sp3d की बात यदि हम करते हैं तो बहुत इंटरेस्टिंग सी कहानी है। sp3d, अब देखो मैं आपको ना दोनों तरीके से बता देता हूं, बात समझ में आ रही है। मैं आपको विथ कॉन्सेप्ट भी बता देता हूं जैसा कि हम टॉपिक्स के पढ़ते समय करते हैं, और मैं आपको विथ ट्रिक भी बता देता हूं। कॉन्सेप्ट के थ्रू चलेंगे तो रिवीजन होगा, ट्रिक के थ्रू चलेंगे तो अपना समय बचेगा, ठीक है। तो देखो भैया, <clears throat> sp3d है, पहले कॉन्सेप्ट्स को लेकर चलते हैं। अब sp3d क्या बनाता है, तो ये बनाता है sp3d, ये लो ये लो ये लो ये लो ये लो, यहां कहीं पर आपका सेंट्रल एटम होता है और भैया यहां कहीं पर आपके जो है वो कुछ भी हो सकता है, कोई अणु हो सकता है, कोई परमाणु हो सकता है या फिर आपका इलेक्ट्रॉन भी यहां पर हो सकते हैं। तो ये आपका sp3d हो गया। आपने कहा ओके गुरुजी बहुत शानदार। चलो sp3d2 बनाएंगे तो sp3d2 का कहना है कि हम तो एक कदम और आगे हैं। ये रहा सेंट्रल एटम, 1 2 3 4, एक ऊपर और एक नीचे। ध्यान रहे ये वाला जो पार्ट है ना वो एक सतह पर है, जैसा कि आप ऑलरेडी जानते हैं। अब यदि मैं dsp3 की बात करूंगा तो dsp3 जो है वो क्या होगा, बहुत ध्यान से देखना। तो भाई dsp3 इस तरीके से हो जाएगा, ये रहा 1 2, ठीक है, थोड़ा सा इसको अपन हटा देंगे ऐसे ऐसे, ये और ये, तो ये आपका dsp3 हो गया। पर भैया यदि आप dsp2 की बात करोगे तो ये होता है कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। थोड़ा सा इसको अपन नीचे की तरफ क्या करते हैं तो भाई सेट कर देता है। बात समझ में आ रही है? तो ये हो गया आपका dsp2। ये क्या हो गया, तो आपने कहा सर ये हो गया dsp2। मतलब यदि हम इसको ध्यान से देखेंगे, देखो ऐसे बनाया हमने, तो अब ये कैसा दिख रहा है, तो समतल तो दिख ही रहा है ना, समतल भी दिख रहा है। दूसरी बात यह कि इसके पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, इसके पास जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वो तो पाए नहीं जा रहे। ये तो और इंटरेस्टिंग कहानी होगी। मतलब भैया इसके पास कोनो फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, बोलो यस सर, ठीक है। तो इसके पास कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसे हैं आपके, नहीं। आपने कहा सर ये तो बड़ी शानदार वाली बात हो गई, और यही आपका क्या होगा भाई, आंसर होगा। देखो एक ना बेटा यहां पर भी ऑप्शन बन सकता है आपका किस चीज का, समतली का, वर्गाकार समतली, यहां पर भी आंसर बन सकता है, पर वो सिचुएशन कब है बहुत ध्यान से देखिएगा, तब ना अपने को ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ जो है ना वो इलेक्ट्रॉन बनाने पड़ेंगे। बात समझ में आई? पर कवि का कहना है कि सर इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन ऐसा है जो फ्री नहीं है। बात समझ में आई? तो ये आंसर हो सकता था, पर यहां पर इलेक्ट्रॉन्स फ्री हैं, और जहां जिसकी हम बात कर रहे हैं dsp2 की यदि हम बात कर रहे हैं, राइट, तो यहां पर कोई भी इलेक्ट्रॉन का जो पेयर है वो बिल्कुल भी फ्री नहीं है। बहुत शानदार सी कहानी है, नोट कर लो। चलो पक्का। चलिए हमने क्या किया, हमने क्रॉस चेक किया, अब हम बढ़ेंगे आगे, है ना। Done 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 done, हम आगे चलने वाले हैं। हम बात करेंगे भाई अष्टफल की आकृति जो होती है वो किसके साथ संबंधित तो होती है। अब सवाल पैदा होता है कि गुरुदेव पहले अपन ना अष्टफल की आकृति जो है ना उसको ही देख लेते हैं। बात समझ में आई, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑक्टाहेड्रल। अष्टफल की है तो ऑब्वियसली हम इसको क्या बोलेंगे, तो भैया इसको हम बोलने वाले हैं ऑक्टाहेड्रल। बात समझ में आई? तो ये कैसी होती है वो अपन देख लेते हैं, उसके बाद की कहानी वैसी बड़ी हलवा है, ठीक है। चलो मैं क्या कह रहा हूं भैया, यहां सेंट्रल एटम होता है, बोलो यस सर, 1 2 3 4, एक ऊपर एक नीचे। ये पूरा एक किस पे आ जाएगा, समतल पे आ जाएगा, एक ऊपर रहेगा एक नीचे रहेगा। क्या अपने पास कुछ है? तो हाँ है अपने पास, अपन यहां से निपटा देंगे इसको। देखो बहुत ध्यान से देखना, मैं क्या कह रहा हूं, यहां पर सेंट्रल एटम है, ठीक है, यहां पर क्या है भैया, आपका केंद्रीय परमाणु है, सेंट्रल एटम है। अब देखो चार इसके ऐसे कोने बने हुए, एक दो तीन चार, तो चार तो आपके यहां हो गए, एक होगा बेटा जी ऊपर और एक होगा आपका नीचे। यदि ऐसा है, राइट, यदि ऐसा है तो भैया आपको अष्टफलकीय मिलेगा। और अष्टफलकीय कब मिलेगा? तब भी मिलेगा जब हाइब्रिडाइजेशन या तो D2sp3 होगा या फिर या फिर या फिर sp3d2 होगा। बात समझ में आ रही है? और कुल आपके पास जो अणु है, कुल कुल आपके पास जो अणु है उसके अंदर जो परमाणुओं की संख्या है वो कितनी होनी चाहिए? तो भाई छह होनी चाहिए। बात समझ में आ गई? तो यदि ऐसा है, बहुत ध्यान से देखिएगा, ये तो आपने सेंट्रल एटम बना ही दिया, यहां पर आपने सेंट्रल एटम को पटक दिया, बात समझ में आई। पर यदि आप कहते हो कि सर हमको ना सेकेंडरी एटम्स जो हैं वो भी बनाने, द्वितीयक परमाणु भी बनाने, यदि इस तरीके से होता है तो इसको हम बोलते हैं फिर ऑक्टाहेड्रल या फिर अष्टफलकीय। कहानी कैसी है तो बड़ी शानदार है। अब एक काम करेंगे, वन बाय वन सबका चित्र बनाएंगे और इस सारी जो कहानी है उसको खोपड़ी के अंदर सेट करेंगे। चलो भाई, तो ये बना लो पहले, तो बना लिया पक्का, ठीक है। अब जैसे ही आपने ये बनाया तो इसको मैं यहां से हटा देता हूं, है ना। अब हम एक काम करते हैं, पी एफ फाइव जो है, एस एफ फोर जो है और टी एफ सिक्स और सी एल एफ थ्री सबके लिए सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं भाई, सबका संकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन लिख देते हैं, पहली बात। दूसरी बात, सबकी हम संरचना बना लेंगे, है ना। चलो पी एफ फोर फाइव का कितना होगा, तो अपन ने पार्ट वन में बहुत प्रैक्टिस की थी सीधे हाइब्रिडाइजेशन यानी कि संकरण लिखने के लिए। तो फास्फोरस आपका कितना होगा, तो भाई अंतिम कक्षा में पांच और पांच दस, तो ये हो जाएगा आपका sp3d। एक बता देता हूं मैं, ठीक है। देखो पी एफ फाइव है, आपने कहा हाँ जी सर, ठीक है ना। अब मैं कह रहा हूं भाई फास्फोरस के संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, तो आप बोलेंगे सर फास्फोरस है, नाइट्रोजन के मौसी का बेटा है, तो जितने नाइट्रोजन के पास होंगे अंतिम कक्षा में उतने ही फास्फोरस के भी पास होंगे। चलो बहुत बढ़िया, पांच हो गए। फ्लोरीन की यदि हम क्वांटिटी की बात करेंगे तो ये भी आपको कितने दिख रही है, तो भैया पांच दिख रही है। पांच में पांच जोड़ा, डिवाइड बाय टू किया, दस बटे दो आ गया। हम लोगों ने बचपन से सीखा हुआ है, आंसर आपका आ जाएगा पांच। ये जो पांच रहेगा ये अक्षों की संख्या होगी, और जब ये पांच आता है तो भैया हाइब्रिडाइजेशन निकल कर आता है आपका sp3d, ठीक है। अब SF4 की बात यदि हम करेंगे तो यहां पर भी क्या निकल कर आएगा, तो भैया sp3d निकल कर आएगा। बोलो यस सर, क्योंकि सल्फर के यदि हम अंतिम कक्षा के इलेक्ट्रॉनों की बात करते हैं तो वो आपकी छह आ जाएगी। फ्लोरीन की यदि आप क्वांटिटी की बात करते हो तो वो आपके पास चार है, छह और चार दस, डिवाइड बाय टू किया आपने, आंसर पांच आया sp3d अगेन। पर यदि हम टेलूरियम के साथ फ्लोरीन की बात करते हैं, राइट, तो टेलूरियम हमारे पास छह संयोजी इलेक्ट्रॉन रखता है, सल्फर के ही नीचे आता है, राइट, और फ्लोरीन जो है वो आपके पास छह है। So this will turn into what, sp3d2।
और यदि आप ClF3 की बात करते हो तो भैया Cl क्या हो गया आपका, फ्लोरीन है ना, तो अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सात होगी, फ्लोरीन आपके पास तीन है, फिर आपने जोड़ा, फिर आपने धमाका किया, एंड यू विल गेट कि भैया आंसर जो है वो ये होगा। बात समझ में आई? तो यहां तो हमें संकरण या हाइब्रिडाइजेशन से ही पता चल गया कि ऐसी कौन सी चीज होगी जो अष्टफलकीय है, यानी कि ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर जो है वो शो करेगी। पर बेस्ट ऑप्शन ये है कि यदि हम सबका डायग्राम बना सके तो ये और भी मजेदार हो जाएगा। चलो भैया सबसे पहले हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, तो बच्चों हम बोलेंगे कि हम PF5 का स्ट्रक्चर बनाते हैं। चलो पहला एक दो तीन चार पांच, भैया सभी जगह पर हमने पटक दिया क्या, हमने सभी जगह पर पटक दिया है फ्लोरीन। इसके बाद हम ऐसे फोर की बात करने वाले हैं, ये रहा आपका सल्फर, राइट, बोलो यस सर, ये रहा आपका सल्फर, एक दो तीन चार और पांच। तो हमें यहां पर जो है फ्लोरीन रखना है, पहला दूसरा तीसरा चौथा। जो बचा हुआ है वहां पर आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन युग्म यानी कि इलेक्ट्रॉन पेयर आ जाएगा। टेलूरियम फ्लोराइड की यदि हम बात करते हैं, राइट, तो हमारे पास टीई है भैया वन, मैं क्या कह रहा हूं, one two three four, get on the dance floor. चलो बहुत शानदार सी कहानी। अब मैंने यहां पर फ्लोरीन पटक दिया, बस खेल खत्म। तो ये जो चीज आपको यहां पर मिल रही है ये कैसी होगी, ऑक्टाहेड्रल यानी कि अष्टफलकीय होगी। और यदि आप ClF3 की बात करते हैं, राइट, तो यहां पर भी आपके पास हाइब्रिडाइजेशन है भैया sp3d, मतलब कि बीच में क्लोरीन होगा, पहली डंडी दूसरी डंडी तीसरी चौथी, और यहां पर क्या बनेगी तो भैया पांचवी डंडी बन जाएगी, ठीक है, जिसको हम लोग डंडिया बोलते हैं ना, रॉड्स बोलते हैं ना, पढ़े लिखे लोग उसको बॉन्ड बोलते हैं, पढ़े लिखे लोग क्या बोलते हैं, बॉन्ड बोलते हैं। चलो तीन फ्लोरीन पटकने का, दैट्स ऑल, पहला दूसरा तीसरा। जो चीज बच जाती है वहां पर आपको लगाने हैं इलेक्ट्रॉन पेयर यानी कि इलेक्ट्रॉन युग्म। खेल खत्म हो गया, कॉन्सेप्ट का टाटा बाय बाय हो गया। चलो आ जाओ, ठीक है। तो अब क्या कहोगे आप, अष्टफलकी कहां दिख रहा है आपको, तो आप बोलोगे सर ये रहा इधर। पहले तो हाइब्रिडाइजेशन से क्लिक हो गया था, बात समझ में आई, फिर आपने अष्टफलकी भी बता दिया, ये लो। ये कैसा होगा, तो भाई ये होगा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। बात समझ में आ रहा है, ये कैसा होगा, तो भाई ट्राइगोनल बाइपिरामिडल होगा। इसको हम क्या बोलेंगे, त्रिमितीय, राइट, द्विपिरामिडीय। इसको हम क्या बोलेंगे, त्रिमितीय द्विपिरामिडीय। और ये कैसा हो जाएगा, तो ये सीसॉ हो जाएगा। और सबसे अजीब नाम ना इस सीसॉ के लिए रखा गया है हिंदी में, राइट, ढेंकुली, मतलब कैसा नाम है यार, खतरनाक वाला, ठीक है। और ये कैसा हो जाएगा बेटा, तो ये हो जाएगा ट्राइगोनल प्लेनर, क्योंकि जब आप संरचना की बात करते हो तो वहां पर आप इलेक्ट्रॉन के जो युग्म होते हैं ना उसको काउंट बिल्कुल भी नहीं कहते हो, सवाल ही नहीं पैदा होता, राइट। चलिए, तो this must be the correct option, हम इसको चेक करेंगे और इस गाड़ी को हम थोड़ा सा और आगे लेकर चलेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत शानदार वाली बात नोट करेंगे आप सभी।
ना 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 ना, ठीक है। चलो भैया ध्यान से देखना, सारे क्वेश्चन JEE वाले हैं, NEET वाले हैं, आपके स्कूल के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, और आपके जितने थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आते हैं उसमें जितने भी आपके कॉन्सेप्ट्स पूछे जाते हैं वो यहीं से आते हैं, ठीक है। चलो, इनमें से कौन सा रेखीय है? रेखीय मतलब कि लीनियर है, एक लाइन में है, सिर्फ एक लाइन, एक लाइन में है, ठीक है, रेखीय है। तो एक काम करेंगे, सबका जो है हम क्या बनाने वाले हैं भाई, संरचना बनाने वाले हैं, कहानी और भी इंटरेस्टिंग हो जाएगी। यदि मैं C2H2 की बात करता हूं, राइट, तो ये हो जाएगा आपका CH ट्रिपल बॉन्ड, यहां पर CH आ गया। चलो भैया CH4 की यदि हम बात करेंगे, कहानी थोड़ी और इंटरेस्टिंग हो जाएगी। मैं कह रहा हूं कि यहां पर sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगा और भैया इस तरीके से हाइड्रोजन जो है उसको अपन पटक पटक के यहां पर रख देंगे, ठीक है जी, कोई दिक्कत वाली बात, सवाल ही नहीं पैदा होता। H2 की यदि हम बात करेंगे तो H2 कभी रेखीय हो ही नहीं सकता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पेयर जो होंगे वो हाइड्रोजन के ऑक्सीजन को चैन से जीने नहीं देते हैं। बहुत दुख दर्द है इस ऑक्सीजन की जिंदगी में, बात समझ में आ रही है। VSEPR थ्योरी जो है बहुत परेशान करती है इस ऑक्सीजन को। और यदि हम अमोनिया की बात करेंगे तो भैया इसके पास भी एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, और ये लो ये लो ये लो, तो बस कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, देख लो अब आप। तो ऐसा कौन सा है जो आपको एक लाइन में दिख रहा है, मतलब एक ही डायरेक्शन में दिख रहा है? तो आप बोलेंगे गुरु जी बड़ी सिंपल सी कहानी है, पहले ही वाला दिख रहा है, इसको क्या बोलेंगे? तो भैया आपका हो जाएगा इथाइन, दो कार्बन ट्रिपल बॉन्ड इथाइन, खेल खत्म, ठीक है। चलो इन तीनों में जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वो sp3 होगा बेटा, और इस अकेले में जो हाइब्रिडाइजेशन होगा, राइट, वो कौन सा होगा, sp होगा। और एक चीज अपनी खोपड़ी के अंदर बिल्कुल बढ़िया तरीके से सेट कर लो कि जब भी sp हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है, राइट, जब कभी भी sp हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है, पक्का वो बनेगा रेखीय यानी कि लीनियर। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, कॉपी में नोट किया जाए, हम बढ़ने वाले हैं आगे। चलो चलिए अगला सवाल और भी ज्यादा शानदार, धमाकेदार और मजेदार। किसमें केंद्रीय परमाणु पर sp3 संकरण है? ये तो यार बड़ा लल्लू क्वेश्चन हो गया। किसमें केंद्रीय परमाणु पर आपको जो हाइब्रिडाइजेशन यानी कि संकरण है वो बताना है। भाई sp3 है तो sp3 है तो बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो देखो <clears throat> कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि संकरण क्या होगा? तो हम बात करेंगे किसकी, न्यूटन के 50वें नियम की। न्यूटन का 50वां नियम क्या कहता है, बहुत ध्यान से देखना। वो कहता है कि भैया सुनो, जितने इसके पास संयोजी इलेक्ट्रॉन्स है ना उसको तो आप लिख ही दो। आप यदि PCl3 के लिए निकालोगे, राइट, तो केंद्रीय परमाणु कौन सा होगा आपका, P होगा, है ना? बोलो यस सर। तो इसका जो संयोजी इलेक्ट्रॉन है फास्फोरस का कितना होगा? तो आप बोलेंगे सर 5 होगा, 5 लिख देते हैं।
क्लोरीन जो है उसकी संख्या कितनी है तो तीन होगी, डिवाइड बाय हम टू कर देंगे तो आठ बटे दो हो गया, तो कितना बचा, तो भाई चार बचा, तो बस चार बचा। तो अब इसमें जो n है, यहां पर अपन n ले लेते हैं, तो यहां पर आपका n बराबर चार आया है, बोलो यस सर। इधर पे निकालते हैं तो भाई यहां पर आपका n बराबर तीन आ जाएगा। कैसे आएगा? सल्फर के जो संयोजी इलेक्ट्रॉन है, देखो n निकालना है आपको, सल्फर के जो संयोजी इलेक्ट्रॉन है उसको तो आपने छह ले लिया, राइट, पर ऑक्सीजन जो रहता है उसके लिए अपन कुछ लेते ही नहीं है, मतलब शून्य लेते हैं, तो ये हो गया आपका तीन। वैसे यदि आप BF3 की बात करेंगे तो बोरॉन के लास्ट ऑर्बिट में तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट, और भैया आपका फ्लोरीन भी यहां पर तीन है, डिवाइड बाय आप टू करेंगे फिर से आंसर आपका तीन आ जाएगा। तो इन दोनों ही केसेस में आपका जो n होगा ना, NO3 नेगेटिव का क्या करूं मैं, इसका भी n is equal to three आ जाएगा। बात समझ में आई? मतलब भैया इन तीनों में sp2 हाइब्रिडाइजेशन होगा। और यदि आप पहले वाले की बात करेंगे, बात समझ में आ रही है, तो यहां पर आपका जो फास्फोरस क्लोराइड है PCl3 है, उसने बिल्कुल बाजी मार ली और इसका हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा sp3। Hybridization will turn into what? sp3। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। चलो तो मैंने क्या किया है, यहां पर फास्फोरस रख दिया, मैंने कहा एक दो तीन चार इस तरीके से अक्ष बना लेते हैं, ऊपर की तरफ इलेक्ट्रॉन्स को पटक देते हैं और हीरो बन जाते हैं। ठीक है जी, चलो खत्म खेल। ऐसे हलवा क्वेश्चंस हैं, है NEET और JEE के, पर क्योंकि हम लोगों ने बहुत प्रैक्टिस की है, हम लोगों ने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को एकदम खोपड़ी के अंदर सेट कर लिया है, इसीलिए JEE के हो NEET के हो क्या फर्क पड़ता है यार, या फिर आपके स्कूल एग्जामिनेशंस के हो, क्वेश्चंस बड़े इंटरेस्टिंग और इजी हो जाते हैं। ठीक है, चलो नोट कर लो <clears throat> पक्का, बोला यस सर, आओ थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसमें परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण जो है वो पाया जाता है? कवि क्या कहना चाहते हैं? कवि कहना चाहते हैं कि भैया सुनो, न्यू नेट जो है ना वो नॉट इक्वल टू जीरो किसमें होगा, इनमें से किसमें होगा, किसमें होगा, इनमें से किसमें होगा, कौन होगा? तो भाई म्यू नेट जो है वो आपका शून्य नहीं होगा। मतलब क्लियर है कि एक में आपका जो है <clears throat> शून्य नहीं है, बाकी सब में शून्य है। ठीक है, देखो CO2 और आपका जो BF3 है इसमें तो है ही CO2, और यदि आप BF3 की बात करेंगे तो इन दोनों में तो भैया शून्य है। कैसे है? अपन ने प्रैक्टिस की, आ जाओ फिर से कर लेते हैं। मैं कह रहा हूं भैया मेरे पास यहां पर जो है वो है CCl4 का बनाते हैं बेटा सबसे पहले ना। तो ये रहा आपका कार्बन, ये रहा पहला क्लोरीन, ये रहा दूसरा क्लोरीन, ये रहा तीसरा क्लोरीन, ये रहा चौथा क्लोरीन। आपको यदि ध्यान हो तो डायपोल मूवमेंट जो होता है उसका डायरेक्शन किधर होता है? तो भाई पॉजिटिव से नेगेटिव होता है। डायपोल मूवमेंट का डायरेक्शन कैसा होता है? पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होता है। बात समझ में आई? बोलो यस सर। कैसे बताओगे? बहुत सिंपल सी कहानी है। यहां पर हाइड्रोजन लिखिए, यहां पर आप क्लोरीन लिखिए।
एक तरफ हाइड्रोजन लिखिए और एक तरफ उसका पड़ोसी क्लोरीन लिखिए। अब जानते हो कि जो हाइड्रोजन है वो आपका पॉजिटिव है, क्लोरीन जो है वो आपका नेगेटिव है। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, यहां पर ऐसे लिख दो, यहां पर एक ऐसा तीर मार दो, बात समझ में आ रही है। तो डायपोल मोमेंट या द्विध्रुव आघूर्ण जो होगा उसका डायरेक्शन या दिशा जो है वो होगी आपकी पॉजिटिव से किस तरफ, तो भैया नेगेटिव की तरफ। ठीक है, आपने कहा सर ये तो बड़ा सिंपल था, बस। अब जितने भी आप यहां परमाणु देख रहे हैं या तो वो पॉजिटिव होंगे एक दूसरे के कंपेयर में या तो नेगेटिव होंगे। चलो कार्बन क्लोरीन में भैया ये लो, ये काम करते हैं पहले सबके बना लेते हैं ना, बी एफ थ्री का बनाते हैं। चलो मैंने कहा बोरॉन को तीन फ्लोरीन जो है उनके साथ कनेक्शन करना पसंद है, तो उसने बनाया बोरॉन ट्राइफ्लोराइड। चलो एन एच थ्री बनाते हैं, अमोनिया बनाते हैं, एन एच थ्री बनाते हैं, अमोनिया बनाते हैं। चलो ये भी बना लिया मैंने। और लास्ट में हमारा सी ओ टू है, आपको ध्यान होना चाहिए सी ओ टू जो है वो रेखीय होता है, और कोई भी चीज यदि रेखीय है तो उसका कुल डायपोल मोमेंट जो है वो कितना हो जाएगा आपका, शून्य हो जाएगा। चलो भाई देख लेते हैं, आ जाओ। ऐसा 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 और ऐसा, ठीक है। यहां पर भी देख लेते हैं, पॉजिटिव से नेगेटिव तरफ जो है वो आपका क्या होगा, तो भाई डायपोल मोमेंट होगा। पॉजिटिव से किस तरफ, तो आपने कहा सर नेगेटिव की तरफ। पॉजिटिव से किस तरफ, तो आपने कहा सर नेगेटिव की तरफ। ये लो, ये इलेक्ट्रॉन की तरफ होगा, पॉजिटिव से नेगेटिव। अब यदि हम हाइड्रोजन और नाइट्रोजन की बात करेंगे तो हाइड्रोजन तो अलग एटीट्यूड में है ना, कि हम तो एस ब्लॉक के साथ आते हैं, हमारा तो भाई पॉजिटिविटी बहुत ज्यादा होगी, हमारा अलग जलवा होगा, बात समझ में। चलो तो हाइड्रोजन जो है बहुत ध्यान से देखना, वो पॉजिटिव होगा, नाइट्रोजन आपका नेगेटिव होगा। पर यदि हम यहां पर ध्यान से देखें तो भैया ऑक्सीजन नेगेटिव है और आपका कार्बन जो है वो आपका पॉजिटिव है। अब जो चीज बता रहा हूं उसको बड़े ध्यान से देखोगे बबुआ, देखो इधर भी है उधर भी है, और हम कह रहे हैं कि भैया ये एक वेक्टर क्वांटिटी यानी कि सदिश है। हम कह रहे हैं कि जो डायपोल मोमेंट है वो आपकी वेक्टर क्वांटिटी है यानी कि सदिश है, इसमें दिशाएं होती हैं। अब मैं कह रहा हूं कि जितना उधर डायपोल मोमेंट है उतना ही डायपोल मोमेंट इस तरफ भी है। बात समझ में आ गई। इसका मतलब सीधे सीधे ये हुआ कि यहां पर एक दूसरे को वो क्या करेंगे, तहस नहस कर देंगे, और जैसे ही वो एक दूसरे को तहस नहस करेंगे म्यू नेट जो है वो आपका जीरो यानी कि शून्य हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई, जीरो यानी कि शून्य। तो ये ऑप्शन तो बेचारा हट गया यहां से, क्या कर सकते हैं अपन, यह ऑप्शन जो है वो यहां से बेचारा हट गया। चलो ये हटा दिया अपन ने, बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी। चलिए और आगे बढ़ने वाले हैं भाई, हमारे पास एन एच थ्री और ये बना हुआ है, ठीक है। अब यदि आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि सर हाइड्रोजन भी ऊपर, हाइड्रोजन भी ऊपर, हाइड्रोजन से नाइट्रोजन और फिर ये यहां से ऊपर। बात समझ में आई? तो भैया सारे के सारे जब ऊपर जा रहे हैं तो कैंसिल आउट जो है वो नहीं होने वाला है। बहुत शानदार सी बात, मतलब ये जीरो कभी नहीं हो सकता।
जन्म जन्मांतर तक अमोनिया जो होगा उसमें डायपोल मोमेंट कभी भी शून्य नहीं हो सकता। बात समझ में आई? यहां तो दिख ही रहा है, देखो एक जो डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन है वो ऊपर की तरफ है, बाकी दो का नीचे की तरफ है। इन दोनों का रिजल्टेंट यदि हम निकालते हैं, रिजल्टेंट जो होता है उसको हिंदी में बोलते हैं भाई परिणामी, बात समझ में आई? तो वो कैसा होगा, नीचे की तरफ होगा। तो यहां पर भी म्यू नेट जो होगा ना बबुआ वो जीरो होगा। ऑन द सेम वे यहां पर भी म्यू नेट जो है वो आपका शून्य होगा। तो मुझे इन तीनों ऑप्शंस के लिए बड़ा बुरा लग रहा है कि ये जो, अरे ये वाला नहीं, इसके लिए राइट कि ये तीन ऑप्शन सही नहीं हो सकते। बात समझ में आई? तो ammonia will be the answer. खत्म खेल। चलो ठीक, बोलो यस सर। तो बेटा सीधी बात ये कि रटने जैसा यहां पर कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट्स को बहुत बढ़िया तरीके से समझना है, उसके बाद उसके बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। जितनी जितनी आप प्रैक्टिस करते जाएंगे, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे वैसे वैसे ऑटोमेटिकली क्वेश्चन बनता जाएगा। बस यही मास्टर ट्रिक होती है, बाकी सब जो है वो ज्ञान गणित है। ठीक है, चलो और आगे बढ़ने वाले हैं। कौन सा हाइड्रोजन हैलाइड सर्वा-, सर्वाधिक वाष्पशील है? मतलब इनमें से ऐसा कौन सा है जो सबसे जल्दी क्या होगा, वाष्पीकृत हो जाएगा। बहुत ध्यान से देखिएगा भैया, देखो इसके अंदर तो होती है हाइड्रोजन आबंध, इसके अंदर जो है वो क्या होगा, तो भाई हाइड्रोजन आबंध होगा। अब आप बोलेंगे सर हाइड्रोजन आबंध किस चिड़िया का नाम है, थोड़ा इस पर अपन बात कर लेते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी। देखो मैं क्या कह रहा हूं, एक अणु, बहुत ध्यान से देखना, हाइड्रोजन बॉन्ड, हम बात किसके बारे में करेंगे भाई, हाइड्रोजन बॉन्ड, एकदम घिसी पिटी जो है कहानी है, ठीक है। हम बात करने वाले हैं हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में, सीख लो इस कहानी को। अब आप बोलेंगे सर इसको सीखना क्यों जरूरी, तो भाई हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक ऐसा हॉट टॉपिक है ना जो NEET वालों का, JEE वालों का तो नहीं, NEET वालों का एकदम फेवरेट है, और आपके स्कूल वालों का भी फेवरेट है। तो आप 11th में हो तो भी यहां से क्वेश्चन आएगा, आप 12th में हो तो भी यहां से क्वेश्चन आएगा, आप NEET या सीयूईटी के एग्जाम दे रहे हैं तो भी यहां से क्वेश्चन आएगा, JEE में आ सकता है, ठीक है, उनका हाइब्रिडाइजेशन फेवरेट होता है। चलो भाई आगे हम बढ़ने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं किसकी, हाइड्रोजन आबंधन की। चलिए हम बात करेंगे हाइड्रोजन आबंधन की। चलो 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 इसको हटा देते हैं। हम बात करने वाले हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग की। कॉन्सेप्ट देख लेना, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है, खोपड़ी में सेट कर लेना। चलो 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 चलो, ठीक है, आ जाओ। हाइड्रोजन बॉन्ड, सबसे पहली बात तो ये कि आप लोगों के साथ हुआ है धोखा। पूछो कैसे? हाइड्रोजन बॉन्ड बॉन्ड है ही नहीं। <laughs> बात समझ में आई? हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो बॉन्ड नहीं है। बॉन्ड कैसे होता है? एक परमाणु से दूसरे के बीच में लगता है। बात समझ में आ रही है? हाइड्रोजन बॉन्ड जो है भैया वो एक टक, एक प्रकार का क्या है? इंटरेक्शन है। क्या है? तो एक प्रकार का जो है आकर्षण बल है अलग-अलग प्रकार के अणुओं के बीच में। परमाणुओं के बीच में जो होता है उसको हम आबंध या फिर बॉन्ड कहते हैं, पर ये एक प्रकार का आकर्षण बल है परमाणुओं के बीच में। ठीक है, तो आपने कहा ओके सर, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। अब सवाल पैदा होता है, अब सवाल पैदा होता है कि इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे, तो बहुत ध्यान से देखिएगा, एक अणु का हाइड्रोजन, बात समझ में आ रही है, एक अणु का हाइड्रोजन दूसरे, दूसरे अणु, एक अणु का हाइड्रोजन, बहुत ध्यान से देखेंगे बबुआ, राइट बोलो यस सर, मैं कह रहा हूं एक अणु का हाइड्रोजन दूसरे अणु के यदि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन से कनेक्ट हो रहा है, से क्या हो रहा है भाई, जुड़ रहा है। यदि एक एकदम सिंपल सी घिरसी पिटी लल्लू से डेफिनेशन है, राइट, कंफ्यूज नहीं होना। एक अणु का हाइड्रोजन, दो अणु है अपने पास, एक अणु का हाइड्रोजन यदि दूसरे वाले अणु के नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन के साथ कनेक्ट हो रहा है, तो ऐसे आबंध को, ऐसे आकर्षण बल को, ऐसे प्यार मोहब्बत वाली चीजों को अपन कहते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। ठीक है, पर कितनी भी डेफिनेशन रट लो, जब तक एग्जाम्पल्स नहीं आते हैं कहानी जो है वो खोपड़ी के अंदर सेट नहीं होती। हम एग्जाम्पल्स की बात करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। अब मैं कह रहा हूं कि मेरे पास यहां पर एच एफ है, ये एक अणु हो गया, मेरे पास एक और एच एफ है, ये दूसरा अणु हो गया, बात समझ में आई। मेरे पास एक और एच एफ है, ये तीसरा अणु हो गया। क्लियर है कहानी? बोलो यस सर। अब देखो खेल यहां से शुरू होता है। अब ये जो आपको आबंध दिख रहा है ना अणु के अंदर वाला, इसको हम बोलते हैं सहसंयोजक। इसको हम क्या बोलेंगे? तो भैया कोवेलेंट बॉन्ड होगा, तो हम इसको बोलेंगे सहसंयोजक आबंध। आपने कहा सर ये तो पता है, हलवा टॉपिक है, कई बार अपन ने पढ़ा है, खूब प्रैक्टिस की है, रगड़ के बिल्कुल बात समझ में आई। तो अंदर की तरफ आपको जो दिख रहा है ना, हाइड्रोजन और फ्लोरीन के बीच में जो चक्कर चल रहा है ना, इस चक्कर को अपन ने क्या कहा? सहसंयोजक आबंध। भैया हाइड्रोजन फ्लोरीन के अंदर जो चक्कर अंदर चल रहा है, बात समझ में आई, जो खिचड़ी पक रही है दोनों के बीच में, उसको हम तो कहेंगे भैया सहसंयोजक आबंध। आपने कहा ओके गुरुजी, बढ़ते हैं आगे। पर ना बेटा एक और खेल यहां पर चल रहा है, बहुत ध्यान से देखना। एक और खेल जो है वो यहां पर चल रहा है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है, बहुत ध्यान से देखना। देखो अब हो क्या रहा है कि इस अणु का जो फ्लोरीन है ना, इस अणु का जो फ्लोरीन है ना, बात समझ में आई, उसको अपने वाले हाइड्रोजन के साथ तो प्यार है ही है, क्लियर है कहानी, बोलो यस सर, पर उसको ना पड़ोस वाले के भी हाइड्रोजन से प्यार है। बात समझ में आ रही है, क्योंकि जो फ्लोरीन है उसका दिल कैसा एकदम बच्चा है। बात समझ में आ गई, बोलो यस सर। तो उसको अपने हाइड्रोजन से तो प्यार है ही है, साथ में उसको पड़ोस वाले से भी प्यार है, इसलिए यहां पर वो क्या करेगा, एक प्रकार का आकर्षण बल जो है वो उत्पन्न कर लेगा। क्लियर है कहानी, बोलिए यस सर। तो भैया वो यहां पर भी एक प्रकार का आकर्षण बल जो है वो बना लेगा। ये जो हरे कलर की चीजें आपको दिख रही है ना, जो आकर्षण बल आपको दिख रहा है, राइट, इसी को हम बोलते हैं हाइड्रोजन आबंध, राइट। अब आप एक काम करते हैं, अब एक तगड़ा वाला उदाहरण लेते हैं। चलो भाई एक एग्जांपल लिया। अब मैंने कहा यहां पर HCl है और यहां पर भी HCl है। अब बताओ क्या इन दोनों के बीच में हाइड्रोजन आबंध लगेगा? तो आप बोलेंगे हाँ सर, लगना तो चाहिए। बात समझ में आई कि पहले वाले का जो हाइड्रोजन है वो यदि दूसरे वाले के क्लोरीन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है तो क्या यह हाइड्रोजन आबंध होगा? तो बताओ जरा, होगा कि नहीं होगा? होगा तो ठीक, नहीं होगा तो देखते हैं क्यों नहीं होगा। तो होगा कि नहीं होगा? तो आप कहोगे सर सब कुछ तो ठीक चल रहा है जिंदगी में, पर हमको ना थोड़ा सा डाउट भी हो रहा है। आपने कहा था कि हाइड्रोजन जो है वो दूसरे वाले अणु के नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन से ही जुड़ना चाहिए, और वहां पर खेल बिगड़ रहा है भैया, हाइड्रोजन दूसरे वाले के ना क्लोरीन से कनेक्ट हो रहा है। अरे बाबा, मतलब ये हाइड्रोजन आबंध नहीं होगा, ये डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होगा, ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होगा, ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होगा। तो और कहां होगा? तो भाई सीधी सी बात, जहां पर जहां पर जहां पर जहां पर जहां पर जहां पर आप इन तीनों के साथ कनेक्ट करोगे तो ही होगा, ठीक है। तो स्कूल एजुकेशन मतलब स्कूल की जो आपकी क्लासेस होंगी उसमें आपको ये तीनों ही याद रखने हैं, नाइट्रोजन याद रखना है, ऑक्सीजन याद रखना है, फ्लोरीन याद रखना है। पर यदि आप JEE एडवांस की बात कर रहे हो, बहुत ध्यान से देखिएगा, JEE मेन और NEET तक भी ये चल जाएगा, पर यदि आप JEE एडवांस की बात कर रहे हो तो वहां पर फिर क्लोरीन भी ऐड कर लेना। बात समझ में आई, वहां पर फिर क्लोरीन भी ऐड कर लेना। इन्हीं चीजों के कारण जो Chemistry है वो बदनाम है कि सर इसमें अपवाद एक्सेप्शन वाद होते हैं। बात समझ में आई, क्योंकि क्लोरीन जो होता है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणात्मकता काफी होती है, लगभग ऑक्सीजन के बराबर होती है, तो हम क्लोरीन को भी हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने वाले तत्वों में शामिल कर लेते हैं, पर किसमें? JEE एडवांस्ड में, बाकियों में नहीं करेंगे, खेल हो गया खत्म। ठीक है जी, चलिए और आगे बढ़ने वाले हैं, एक और देख लेते हैं। हम बात करने वाले हैं H2O की, कि कैसे आपका पानी जो है आपस में पानी के जो अणु होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा बेटा, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ठीक है। चलो मैंने कहा मेरे पास यहां पर एक जल का अणु है, ये इलेक्ट्रॉन पेयर अपन ने बना दिए। मैंने कहा मेरे पास एक और जल का यहां पर अणु है, इलेक्ट्रॉन पेयर्स हमने बना दिए। मैंने कहा मेरे पास एक और जल का अणु है, इसमें भी इलेक्ट्रॉन पेयर्स जो हैं वो हमने बना दिया। आपने कहा ओके सर, आगे बढ़िए, बहुत शानदार वाली बात। क्या ये इससे प्यार कर रहा है? बोलो यस सर। क्या ये जो है वो इससे प्यार कर रहा है? बोलो यस सर। एक अणु का हाइड्रोजन यदि दूसरे अणु के ऑक्सीजन, फ्लोरीन या फिर नाइट्रोजन के साथ कनेक्ट हो रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे? हाइड्रोजन बॉन्ड। खत्म खेल। तो वहां पर भी होगा। <clears throat> तो इस पूरी दुनिया की हर वो चीज जो पानी में क्या हो जाती है भाई, घुलनशील है। इस पूरी दुनिया की हर वो चीज जो जल में कैसी है तो भैया घुलनशील है, उसमें होता है आपका हाइड्रोजन आबंध यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, नोट कर लिया जाए। ठीक, चलो बस अब ये क्वेश्चन जो है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा हलवा हो गया, ध्यान से देख लो। तो HF जो है वो आपका क्या हो जाएगा, इसमें हाइड्रोजन आबंध हो जाएगा। पर HCl की यदि हम बात करेंगे तो भैया HCl जो है इसमें क्या होगा बेटा, बहुत ध्यान से देखना। HCl जो है इसका सर्वाधिक क्या होगा, इसका जल्दी वाष्प बन जाएगा। बात समझ में आई? इसका वाष्प जो है वो कैसा बन जाएगा, जल्दी बन जाएगा। खत्म खेल, नोट कर लो। चलिए एक और शानदार वाला क्वेश्चन हम देखेंगे, है ना। चलिए ICl2 आयन जो है इसकी संरचना क्या होगी, ICl2 आयन जो है इसकी संरचना क्या होगी, एक बार अपने से ट्राई कीजिए, अपन बढ़ते हैं आगे। चलो चलिए भैया, तो संरचना बनाने के लिए सबसे पहले एंट्री होती है किसकी, तो हाइब्रिडाइजेशन यानी कि संकरण की। बहुत ध्यान से यदि आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई ICl2 नेगेटिव जो होगा, राइट, इसका संकरण क्या होगा, तो भैया आयोडीन जो है उसकी अंतिम कक्षा में सात, बोलो यस सर, और आपके क्लोरीन दो हैं, एक इलेक्ट्रॉन इसने गेन किया हुआ है। एन निकालेंगे, काम जो है वो चल जाएगा। आयोडीन की अंतिम कक्षा में सात, क्लोरीन की क्वांटिटी दो, नेगेटिव लगा हुआ है, इसका मतलब इसने एक इलेक्ट्रॉन को क्या किया है, तो भाई गेन किया है, बटे आप दो कर दीजिए, सात और तीन दस बटे दो, तो ये हो जाएगा आपका पांच, और ये हो जाएगा भैया sp3d, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो अब एक काम करने वाले हैं हम, जो है इसकी आकृति बनाने वाले हैं जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है। चलो तो मैं कह रहा हूं मेरे पास यहां पर आई है, उसके बाद sp3d है, तो एक दो तीन चार और यहां पर ऐसे दिया हुआ है। अब हमें दो क्लोरीन जो है वो पटकना है, तो भैया पहला क्लोरीन, ये दूसरा वाला, और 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 ये यहां पर आप जो है क्या डाल देंगे, तो भाई ये यहां पर आप दो आपने क्लोरीन डाल दिए हैं, तो बस ये हो गया फिर आपका। चलिए अब सवाल पैदा होता है कि इसका जो सम, वो है संरचना है वो कैसी होगी, है ना, ICl2 नेगेटिव। तो भाई सीधी सी बात है कि रेखीय तो होगा, ये रेखीय होगा। देखो ये कैसा होगा, तो भाई ये रेखीय होगा, एक रेखा में बना हुआ है। और यदि हम इलेक्ट्रॉन पेयर्स की बात करें तो भाई इलेक्ट्रॉन पेयर्स यहां पर दिए ही नहीं है। देखो इलेक्ट्रॉन पेयर्स जो हैं राइट, उसको अपन संरचना में काउंट नहीं करते हैं। पर बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा, अब क्योंकि यहां पर रेखीय गिवन नहीं है इसलिए हमें लेना पड़ेगा त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय। तो ये एक बोनस क्वेश्चन है, इसको हम जो है त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय बोलेंगे, क्योंकि बोनस क्वेश्चन है, इसको हम त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय बोलेंगे क्योंकि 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 यहां पर देखो ये आपका त्रिकोणीय हो गया, बोलो यस सर, फिर एक पिरामिड ऊपर और एक पिरामिड जो है वो कैसा बन जाएगा, तो भैया आपका नीचे की तरफ बन जाएगा। क्लियर है कहानी? बोलिए yes sir, yes sir, yes sir, और यही अपना होगा सही ऑप्शन। चलो <clears throat> इस कहानी को थोड़ा हम और आगे लेकर चलेंगे। हम बात करने वाले हैं कि अधिकतम प्रतिशत आयनिक अभिलक्षण वाला अणु जो है वो कौन सा होगा। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, आयनिक अभिलक्षण का मतलब यह होता है, बात समझ में आई कि भैया विद्युत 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 ऋणात्मकता, बात समझ में आई? बोलो यस सर। तो हम बात करने वाले हैं विद्युत ऋणात्मकता में ज्यादा से ज्यादा क्या होना चाहिए, बहुत ध्यान से देखेंगे, ज्यादा से ज्यादा क्या होना चाहिए, तो भाई अंतर होना चाहिए। बड़ी सिंपल सी कहानी, विद्युत ऋणात्मकता में ज्यादा से ज्यादा क्या होना चाहिए, तो भैया अंतर होना चाहिए, और इसी को हम क्या बोलेंगे कि आयनिक अभिलक्षण जो है वो कैसा होगा, ज्यादा होगा। सवाल पैदा होता है सर इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, तो ध्यान से देखो भाई, सब में आपका हाइड्रोजन है तो धनात्मक आपका जो तत्व है वो तो सब में कैसा है भाई, एक समान है, पर यदि आप ऋणात्मक तत्व के बारे में बात करोगे तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो देखना पड़ेगा आपको। तो देखो हाइड्रोजन है, बोलो यस सर, के साथ सबसे ऋणात्मक क्या, तो भाई तत्व हाइड्रोजन है, इन सबके साथ में क्या होगा, तो भाई सबसे ज्यादा ऋणात्मक तत्व जो होगा आपका, बात समझ में आ रही है, हाइड्रोजन के साथ सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव जो होगा, मतलब वो उससे ज्यादा नेगेटिव कोई है ही नहीं, हाइड्रोजन के साथ सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जो होगा उसको यदि आप कनेक्ट करेंगे राइट, तो ये टर्न हो जाएगा किसमें कि भैया आयनिक प्रतिशत जो है वो सबसे ज्यादा है। अब बताओ सबसे ऋणात्मक तत्व कौन सा है, तो आप बोलेंगे सर ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, और आंसर किस पर आकर अटकेगा, फ्लोरीन पर, यानी कि हाइड्रोजन फ्लोराइड जो है इसके जो आयनिक अभिलक्षण होंगे, आयनिक कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, वो कैसे होंगे, तो भाई सबसे ज्यादा होंगे। क्लियर है कहानी? बोलो यस सर। हम बात कर रहे हैं इसके बाद वाले पार्ट में, हम इसके बाद वाले क्वेश्चन में बहुत ध्यान से देखिएगा। चलो सवाल पूछा गया है कि भाई जो आपका अमोनिया है इसका क्वथनांक जो होता है वो असामान्य रूप से उच्च होता है। सवाल पूछा गया है कि अमोनिया का जो क्वथनांक होता है वो असामान्य रूप से कैसा होता है, तो भाई उच्च होता है। बात समझ में आई? अब ध्यान से देखो भैया अमोनिया में होता क्या है, देखो ये अमोनिया हुआ, बोलो यस सर, फिर ये क्या हुआ, ये हो गया आपका अमोनिया, ठीक है, बोलो यस सर। अब मैं कह रहा हूं कि मेरे पास यहां पर ऐसा है, फिर यहां पर ऐसा है, फिर यहां पर ऐसा है। अब मैं कह रहा हूं कि मेरे पास यहां पर ऐसा है, फिर यहां पर ऐसा है, फिर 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 यहां पर जो है इस तरीके से है। क्लियर है कहानी? बोली यस सर। अब देखो भैया ये लो, ये लो। अब ये इससे कनेक्टेड है ना, ऐसे ही एक और अमोनिया बाजू में होगा, वो भी अमोनिया से कनेक्टेड होगा। तो इस तरीके से अमोनिया के जितने भी अणु होंगे वो कैसे हो जाएंगे, तो भाई आपस में कनेक्टेड हो जाएंगे। इस तरीके से अमोनिया के जितने भी अणु होंगे वो आपस में कैसे हो जाएंगे, तो भाई कनेक्टेड हो जाएंगे। क्लियर है कहानी, बोलिए यस सर। अब यदि ये कनेक्ट हो जाएंगे तो यहां पर क्या बन रही है, तो यहां पर बन रही है क्या, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। क्लियर है कहानी, बोलो यस सर। यहां पर कौन सी चीज बन रही है, तो बहुत ध्यान से देखिएगा, यहां पर हो रहा है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसी होती है, तो भाई तगड़ी होती है, मजबूत होती है। क्या होती है, तो मजबूत होती है, बोलो यस सर। बात समझ में आई। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण क्योंकि अमोनिया के सारे अणु बहुत ज्यादा, ठीक है, ऊर्जा के साथ एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे और इसका क्वथनांक जो है वो कैसा हो जाएगा, सबसे ज्यादा हो जाएगा। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, इसमें हाइड्रोजन आबंध है और यही अपना सही ऑप्शन होगा। क्लियर है कहानी, बोलो यस सर। चलो भाई खत्म बात। तो ऊपर की जो तीनों चीजें हैं वो बिल्कुल सही लिखी हुई है, पर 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 ध्यान रहे जब बात क्वथनांक की आती है, जब बात किसकी आती है भाई, क्वथनांक की आती है, तो वहां पर एंट्री होती है किसकी, अणुओं के बीच में लगने वाला जो भी आकर्षण बल होगा उसकी यहां पर क्या हो जाएगी, तो एंट्री हो जाएगी। क्लियर है कहानी, बोलो yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. हम आगे बढ़ने वाले हैं, हम बात करेंगे वीएसईपीआर सिद्धांत के अनुसार, वीएसईपीआर सिद्धांत के अनुसार ClO negative, ClO3 negative जो है इसकी आकृति क्या होगी। बेस्ट ऑप्शन है, हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, तो भैया इसका हम निकालने वाले हैं संकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन। जैसे ही हमने संकरण या हाइब्रिडाइजेशन निकाला, कहानी हो जाएगी बड़ी ही इंटरेस्टिंग। कैसे, तो देखो N निकालना है अपने को, बोलो यस सर। N जो है वो आपको निकालना है, बोलो यस सर। अब इसके लिए क्लोरीन की अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, तो भाई सात है। क्लोरीन की अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, तो भाई सात है। हमारे पास ऑक्सीजन है, उसको अपने को काउंट करना नहीं है। और यहां पर आपने एक इलेक्ट्रॉन जो है उसका क्या किया है भाई, धारण किया हुआ है। डिवाइड बाय हम टू कर देंगे and this will turn into what, कितना हो जाएगा, तो भैया ये चार हो जाएगा। अब जैसे ही आपका आंसर चार आया, आपने कहा कि सर ये क्या होगा, तो ये हो जाएगा sp3। जैसे ही आंसर चार आया तो भैया ये हो गया आपका sp3। क्लियर है कहानी, बोले यस सर। अब यदि sp3 हुआ तो हमको सबसे पहले ये बनाना पड़ेगा। चलो तो ये क्लोरीन हो गया पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब मुझे तीन ऑक्सीजन जो है वो पटकने, तो ये पहला ऑक्सीजन मैंने पटक दिया। थोड़ा ना इसको ना अपने स्टाइल से बनाएगा, पहला, दूसरा, और ये जो है ये मैंने तीसरा ऑक्सीजन पटक दिया, और यहां पर मैंने ये लो, ठीक है। और क्योंकि यहां पर एक इलेक्ट्रॉन भी है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो भाई मुझे यहां पर इससे काम चल जाएगा। बात समझ में। तो ये हमारा एग्जैक्ट जो है किसका होगा, स्ट्रक्चर या संरचना होगी किसकी, ClO3 नेगेटिव के। अब आप बताइए किस प्रकार से होगा, तो बड़ी सिंपल सी कहानी के देखो भैया, <clears throat> इलेक्ट्रॉन पेयर जो होता है, इलेक्ट्रॉन युग्म जो होता है, उसको हम संरचना में काउंट ही नहीं करते हैं, तो जो बचा वो क्या होगा, तो भाई पिरामिड ही होगा। तो बड़ी सिंपल सी कहानी है, कैसा हो जाएगा, तो ये पिरामिड बन रहा है। कैसे पिरामिड बन रहा है? अरे बहुत सिंपल सी कहानी, कैसे, ये देखो, पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, सबको यदि आप आपस में जोड़ देंगे ना बबुआ, तो ये बन जाएगा आपका क्या, पिरामिड, पिरामिड, पिरामिड। बात समझ में आई? तो देखो पिरामिड जैसा दिख रहा होगा। ये इलेक्ट्रॉन पेयर को अपन काउंट ही नहीं करेंगे तो बस खत्म खेल। तो pyramid he must be the correct option, ठीक है। चलिए सुनो ना, जब सवाल हमने कर लिया तो VSEPR जो है इसका फुल फॉर्म आप मुझे सभी बताने वाले हैं कहां पर, तो भैया कमेंट बॉक्स में। VSEPR का आप सभी मुझे क्या बताने वाले हैं फुल फॉर्म कहां पर, तो कमेंट बॉक्स में, ठीक है जी। चलिए जी बढ़ते हैं आगे, आइए। फजान नियम के अनुसार सहसंयोजक आबंध का समर्थन होता है। बहुत ध्यान से देखिएगा, फजान का नियम क्या कहता है, देखो बहुत सिंपल सी कहानी है, बहुत ज्यादा सिंपल सी कहानी है, ठीक है, कि यदि कोई आयनिक कंपाउंड है तो वो पूर्णतः आयनिक नहीं हो सकता। ऐसा ही यदि कोई कोवेलेंट कंपाउंड है यानी कि सहसंयोजक यौगिक यदि है तो वो भी पूर्णतः आपका जो है सहसंयोजक नहीं हो सकता, उसमें कुछ ना कुछ आयनिक भाग होगा। ऑन द सेम वे फजान का नियम ये कहता है कि <clears throat> यदि किसी हम बात करते हैं अणु की जिसमें सहसंयोजक आबंध होता है, जिसमें क्या होता है सहसंयोजक आबंध होता है, तो इसके लिए सिचुएशन क्या होगी, बड़े धनायन छोटे ऋणायन नहीं, <clears throat> दोनों बड़े नहीं, दोनों छोटे नहीं, भैया छोटा धनायन होगा और बड़ा क्या होगा आपका ऋणायन होगा। एक एग्जांपल लेंगे, कहानी और भी इंटरेस्टिंग हो जाएगी। मैं कह रहा हूं NaI, बात समझ में आई, तो इसमें आपका जो धनायन होगा ना वो कैसा होगा, तो भाई छोटा होगा, ये लो Na प्लस, और इसमें आपका जो ऋणायन है वो कैसा होगा, तो भाई बड़ा होगा, आई माइनस। बात समझ में आ रही है? तो एक बहुत छोटा है, एक बहुत बड़ा है, दोनों के बीच में जो है बेसिकली क्या हो रहा है, एक मिनट, हम बात सहसंयोजक आबंध की कर रहे हैं और उदाहरण हमने आयनिक का लिया है, ऐसे भैया गलती नहीं करोगे, मतलब यहां पर अपने को H प्लस लेना पड़ेगा, ठीक है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी कि भैया हाइड्रोजन जो है वो किससे कनेक्टेड होगा, तो यहां पर ये आयनिक से कनेक्टेड होगा, दैट्स ऑल, आयोडीन से कनेक्टेड होगा और इनके बीच में बनने वाला है सहसंयोजन आबंध। तो कंडीशन क्या है, बहुत ध्यान से देखिएगा कि धनायन जो है वो आपका छोटा से छोटा होना चाहिए और ऋणायन जो है आपका वो बड़ा से बड़ा होना चाहिए, ठीक है जी। चल आगे बढ़ेंगे, बोलो yes sir, yes sir, yes sir. चलिए SF3Cl3 अणु जो होगा इसकी आकृति क्या होगी, बड़ा हलवा क्वेश्चन है, पर आकृति निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, तो भाई संकरण पता होना चाहिए। हमें जो है सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, तो भैया संकरण पता होना चाहिए, बिना इसके कछु होने वाला नहीं है। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी। चलो संकरण निकालने के लिए हमें n पता होना चाहिए, बोलो यस सर। और n कैसे निकालेंगे ये कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत ध्यान से देखेंगे। मैं कह रहा हूं मेरे पास सल्फर है, और सल्फर क्या है? तो भाई केंद्रीय परमाणु है, सेंट्रल एटम जो है वो यहां पर क्या है? सल्फर है। इसके अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छह हो गई बबुआ। और यदि हम फ्लोरीन की बात करते हैं, राइट, बोलो यस सर, यदि हम फ्लोरीन की बात करते हैं तो फ्लोरीन अपने पास कितने? तीन अपने पास फ्लोरीन है, तीन हमारे पास क्लोरीन है, तीनों को आप यहां पर ऐड कर दीजिए और ये हो गया आपका डिवाइड बाय टू, तो ये हो गया आपका छह और छह बारह बटे दो, तो ये आ गया आपका आंसर छह, और ये हो गया आपका S P three D two. तो ये क्या हो गया भैया आपका? तो S P three D two हो गया, मतलब ये क्या बनेगा? तो हम इसका एक काम करते हैं भाई, बना ही लेते हैं, खत्म बात। ये रहा सल्फर पहला, दूसरा, ये रहा सल्फर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे। अब यदि मैं यहां पर देखता हूं तो भाई पहला फ्लोरीन, दूसरा फ्लोरीन, तीसरा फ्लोरीन, बोलो यस सर, और तीन क्लोरीन है ना अपने पास में, इसके तो अलग अलग प्रकार के आइसोमर्स बन सकते हैं, तीन क्लोरीन लगा दो आप, बात समझ में आ रही है। इसके कैसे आइसोमर बनेंगे इसको अपन कक्षा बारहवीं में पढ़ेंगे, इनके नाम क्या क्या हो सकते हैं, अलग अलग प्रकार के कैसे बन सकते हैं। तो यदि आप बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा तो ये कैसा हो गया, देखो नीचे एक समतल बन गया, एक बिंदु ऊपर एक नीचे है, बड़ी सिंपल सी कहानी है। क्या बनेगा भाई? अष्टफलकीय बनेगा। क्या बनेगा? तो ये बन जाएगा ऑक्टाहेड्रल, यानी कि अष्टफलकीय। तो ये जो है वो बन जाएगा ऑक्टाहेड्रल, यानी कि आपका अष्टफलकीय, और यही जो है वो हमारा क्या होगा? सही जवाब होगा। खत्म खेल। बात समझ में आ रही है? तो बड़े इंटरेस्टिंग से क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस करते जाइए, प्रैक्टिस होती जाएगी, कॉन्सेप्ट खोपड़ी के अंदर सेट होता जाएगा। चलो भैया, फ्लोरीन अणु का निर्माण कैसे होता है? बढ़िया सवाल है कि जो आपका फ्लोरीन अणु होता है, राइट, उसका <coughs> निर्माण कैसे होता है? तो फ्लोरीन क्या है भाई? तो आपने कहा सर F2 है। फ्लोरीन क्या है? तो भैया ये F2 है। बात समझ में आई? फ्लोरीन यदि F2 है, <coughs> इसमें आपका जो है निर्माण करने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो देखो फ्लोरीन ऐसे बनता है, पूरा बना लेते हैं अपन, ठीक है। देखो F2 है, इसको आप रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? तो F और ऐसे आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे करेंगे, बोलो यस सर। अब आप जानते हो कि जब सहसंयोजक आबंध बनाने की जरूरत होती है तो जो इलेक्ट्रॉन है ना वो पेयर में नहीं होना चाहिए। अकेला इलेक्ट्रॉन बहुत तड़पता रहता है एक और इलेक्ट्रॉन के लिए, बात समझ में आ रही है। सिंगल इलेक्ट्रॉन बड़ा खतरनाक है, तड़पता रहता है एक और इलेक्ट्रॉन के साथ कनेक्ट होने के लिए। तो अकेला इलेक्ट्रॉन जो होगा, राइट, वही क्या करेगा भाई? बॉन्डिंग करेगा। तो बेस्ट ऑप्शन ये है कि हम फ्लोरीन जो है, ठीक है, देखो ये फ्लोरीन मैंने लिखा, बोलो यस सर, इसको मैंने नाइन लिख दिया, इसको मैंने टू एंड सेवन यहां पर लिख दिया, बोलो यस सर। तो भैया जो आपका फ्लोरीन है, आपका जो फ्लोरीन है, आपको क्या करना है, उसके अंतिम कक्षा के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो बनाने हैं, ठीक है। चलो वो बना लेंगे अपन लोग, है ना, दो और सात बना लेंगे, दो और सात, फ्लोरीन का परमाणु क्रमांक है नौ, तो दो और सात इस तरीके से हो जाएगा। चलो फ्लोरीन का हम लिखते हैं सबसे पहले क्या भाई, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस टू, देन आपका टू एस टू, देन आपका टू पी फाइव, यही होगा फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। बोलो यस सर। हम एक काम करते हैं, दोनों फ्लोरीन बना देते हैं, बहुत ध्यान से देखना। तो बेटा ये पहला फ्लोरीन, ये दूसरा फ्लोरीन, यहां पर आपने क्या किया, तो आपने भाई यहां पर वन एस टू कर दिया, रुको, यहां पर आपने वन एस टू कर दिया, उसके बाद आपने टू एस टू कर दिया, उसके बाद आपने टू पी फाइव कर दिया। ऑन द सेम वे यहां पर भी आपने वन एस टू कर दिया, यहां पर आपने टू एस टू कर दिया, यहां पर आपने टू पी फाइव कर दिया। चलिए इस कहानी को आगे लेकर हम चलने वाले हैं। हम जो है इलेक्ट्रॉन को भी डिपिक्ट यहां पर करेंगे, पहला दूसरा, ये आपका पहला दूसरा, और भैया ये यहां पर जो है आपके तीन इलेक्ट्रॉन्स होंगे, पहला दूसरा तीसरा चौथा, और ये एक अकेला इलेक्ट्रॉन है। ऑन द सेम वे नीचे वाले फ्लोरीन की हम बात कर लेते हैं बेटा, है ना। चलो, क्योंकि ना ऐसे वाले क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हमने बना दिया टू एस टू के लिए दो इस तरीके से, और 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 भैया ये लो, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा। अब ये जो सिंगल सिंगल आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये जो सिंगल सिंगल आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट, जब ये आपस में कनेक्ट होंगे तो यहां पर बनेगा सिग्मा बॉन्ड। तो यहां पर क्या बनेगा, तो भैया सिग्मा बॉन्ड बनेगा। बहुत ध्यान से देखिएगा, और क्योंकि ध्यान से देखेंगे वही, अब सिग्मा बॉन्ड तो बन रहा है, आपने कहा हाँ जी सर सिग्मा बॉन्ड तो बन रहा है, और सिग्मा बॉन्ड जो है वो कैसा होता है, तो बहुत ध्यान से देखेंगे भैया, अक्षीय सिग्मा बॉन्ड जो है वो हमेशा कैसा बनेगा, अक्षीय पीपी कक्षक जो होगा उसके बीच में क्या होगी, ओवरलैपिंग होगी, यानी कि अतिव्यापन होगा। और निर्माण किसका होगा, तो भैया सिग्मा बॉन्ड का होगा। बड़ी शानदार सी कहानी है। इसका मतलब ये हुआ कि यदि आप फ्लोरीन की बात करेंगे, यदि आप फ्लोरीन की बात करेंगे, राइट, तो ये लो, ये लो, ये लो, और एक इलेक्ट्रॉन यहां पर, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर, ये लो, पूरे के पूरे सात इलेक्ट्रॉन जो अंतिम कक्षा के हैं वो हम बना सके। बात समझ में आ रही, खत्म बात, बात ही खत्म हो गई ना, राइट। तो ऐसे फ्लोरीन से फ्लोरीन कनेक्ट हो जाएगा। अब क्योंकि ये पी कक्षक आपस में कनेक्ट हो रहे हैं, इसलिए हम इसे बोलेंगे कि अक्षीय तो होगा, सिग्मा बॉन्ड तो पार्श्व नहीं हो सकता, कैसा हो सकता है भाई, अक्षीय तो होगा, और कैसा होगा, तो भाई अक्षीय तो होगा और पीपी में होगा, देखो पीपी में बन रहा है, तो वही अपना क्या हो जाएगा भाई, सही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यही जो है ये हमारा क्या हो गया, बिल्कुल सही वाला ऑप्शन हो गया। क्लियर है कहानी, बोलो यस सर। हम आगे बढ़ेंगे इस कहानी को लेकर। चलिए, द्विध्रुव आघूर्णों पर आधारित अणुओं की कौन कौन सी व्यवस्था जो है वो सही है। ओके, तीनों के निकाल लेते हैं। बी एफ थ्री दिया है, एन एफ थ्री दिया है, एन एस थ्री दिया है। N F three, B F three, N S three, N S three, B F three, N F three, N S three, N F three, N F three, नहीं, धोखा हो गया, धोखा हो गया, धोखा हो गया, धोखा हो गया, ठीक है। तो किसकी बात करेंगे हम यहां पर, तो भैया BF3 की बात करेंगे। बेस्ट ऑप्शन क्या है कि मैं क्या करता हूं भाई, सबके जो है स्ट्रक्चर बना लेता हूं, वहां से मुझे पता चल जाएगा कि जो द्विध्रुव है उसका आघूर्ण आप किस प्रकार से निकालोगे। बहुत ध्यान से देखना, ठीक है जी। चलिए जी, तो सबसे पहले हम बनाते हैं BF3। तो भैया ये रहा बोरॉन, ये रहा आपका पहला फ्लोरीन, ये रहा आपका दूसरा फ्लोरीन, बात समझ में आ रही है। और, और ये आपने बना दिया BF3। अब यदि आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर जो डाइपोल मोमेंट है, द्विध्रुव आघूर्ण है, वो कैसा होगा, तो पहले तो ये बोरॉन, बोरॉन से फ्लोरीन की तरफ, बात समझ में आई। और आपको पता है कि यहां पर म्यू नेट जो है वो कितना हो जाएगा, तो भाई शून्य हो गया। चलो इसके बाद हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, अब हम बात करने वाले हैं NF3 के बारे में। चलो भैया NF3 के बारे में हम बात करेंगे, बहुत सिंपल सी चीज है। NF3, तो पहला, दूसरा, ये तीसरा और ये यहां पर ऐसा आपने बना दिया, यही होगा आपका NF3। बोलो यस सर। अब यदि हम डायपोल मोमेंट के डायरेक्शन की बात करें तो थोड़ी देर पहले अपन ने डिस्कशन किया था कि भैया ये पॉजिटिव से किस तरफ होगा, नेगेटिव की तरफ। चलो ठीक, ये भी बढ़िया। तो ये ऊपर की तरफ, ये नीचे की तरफ, नीचे की तरफ और नीचे की तरफ। तो नेट डायपोल मोमेंट जो आपका होगा, बात समझ में आ रही है, वो कैसा होगा, तो नीचे की तरफ होगा। देखो तीन नीचे है ना, तो नेट जो है आपका, म्यू नेट जो है वो नॉन जीरो होगा और नीचे की तरफ होगा, और कैसा होगा, कम होगा। अब आप बोलोगे सर कम काहे होगा, ऐसा क्या गुनाह कर दिया नाइट्रोजन ने? तो भैया कम इसलिए होगा क्योंकि एक कह रहा है कि हम ऊपर जाएंगे, एक कह रहा है कि हमारा डायरेक्शन ऊपर है, हम ऊपर ही जाएंगे, पर तीन प्रकार के जो डायपोल मोमेंट है वो कहते हैं कि हमको ऊपर नहीं जाना इतने जल्दी, हम जो है नीचे की तरफ जाएंगे, तो नीचे की तरफ चले जाएंगे। तो ऊपर वाला कम है, नीचे वाला ज्यादा है, निकाला आपने नेट इसका, तो भाई सीधी सी बात है नीचे की तरफ होगा और कैसा होगा, कम होगा। पर यदि हम बात करते हैं अमोनिया के बारे में, एक भयंकर वाली गैस के बारे में यदि हम बात करते हैं, अमोनिया के बारे में यदि हम बात करते हैं, तो ये कहानी और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगी, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर नाइट्रोजन है, मेरे पास हाइड्रोजन है, मेरे पास यहाँ पर भी हाइड्रोजन है और मेरे पास यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पेयर है। क्लियर है कहानी? बोलो यस सर। अब हम बनाते हैं क्या, <clears throat> डायपोल मोमेंट यानी कि द्विध्रुव आघूर्ण। क्या है कहानी, पॉजिटिव से होगा, किस तरफ होगा, तो भैया नेगेटिव की तरफ होगा। तो ये रहा आपका पॉजिटिव, ये रहा आपका नेगेटिव, ये रहा पॉजिटिव, ये रहा नेगेटिव, पॉजिटिव, ये रहा नेगेटिव, पॉजिटिव, ये रहा आपका नेगेटिव। बात समझ में आ गई? ओए गड़बड़, हाइड्रोजन नाइट्रोजन में हाइड्रोजन क्या होगा आपका, हाइड्रोजन आपका पॉजिटिव होगा। चलो पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। अब सब जो है किधर जाना चाह रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं। बात समझ में आ रही है? सारे के सारे जो डायपोल मोमेंट हैं, जो कि बेसिकली एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश है, किधर जाने की कोशिश कर रहा है, तो भाई ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो म्यू नेट जो होगा, राइट, वो कैसा होगा, नॉट इक्वल टू जीरो, बहुत बड़ा होगा और कैसा होगा, तो भाई ज्यादा होगा।
क्लियर है कहानी? बोलिए yes sir, yes sir, yes sir. तो भाई सबसे ज्यादा जो है वो किसके लिए होगा? तो आपने कहा बड़ी इंटरेस्टिंग सी ये कहानी है, आपने कहा सर सबसे ज्यादा जो है वो अमोनिया के लिए होगा, मतलब कि NH3 के लिए। उससे कम कौन सा होगा भैया? तो NF3 होगा। बोलो यस सर NF3। उससे कम कौन सा होगा? तो भैया BF3 होगा। बहुत शानदार से क्या है तो कहानी है, बहुत शानदार से क्या है तो ये कहानी है, और यही हो जाएगा अपना आंसर। चलो तो बच्चों प्लीज आप ऐसे वाले क्वेश्चंस को, मतलब वैसे तो किसी भी प्रकार के क्वेश्चन को रटना नहीं चाहिए, बट ऐसे क्वेश्चन को आप रट ही नहीं सकते। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, रटना नहीं चाहिए वाली बात नहीं है, मतलब ये ऐसे क्वेश्चंस होते हैं इनको आप रट ही नहीं सकते। यहां पर आपका कॉन्सेप्ट आपकी खोपड़ी के अंदर एकदम क्लियर होना चाहिए, तब जाकर यह क्वेश्चन आपको बनेगा। बढ़िया सवाल था, कॉन्सेप्ट अपना क्लियर है। अपन चलेंगे अगले वाले क्वेश्चन के तरफ। चलो नोट कर लो भैया, ठीक, बोलो yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. चलो और आगे बढ़ेंगे, ठीक है जी। चलिए, सहसंयोजी यौगिक कम गलनांक रखते हैं क्योंकि, अरे भैया देखो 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 देखो, एक बढ़िया सी चीज लिख रहा हूं, इसको खोपड़ी के अंदर कॉपी के अंदर सेट कर लो। मैं क्या कह रहा हूं, कम गलनांक, मैं क्या कह रहा हूं, बहुत ध्यान से देखना, कम गलनांक एवं कम क्वथनांक। मैं क्या कह रहा हूं भाई, गलनांक भी कम है, क्वथनांक भी कम है। कहानी क्या है, सीधी सी बात, अणुओं के बीच में, अणुओं के बीच प्यार, बहुत खतरनाक शब्द है, बहुत खतरनाक बात समझ में आ रही है। मतलब प्यार की कमी होगी तो बहुत बल जो है आकर्षण वाला अणुओं के बीच में कैसा होगा, कम हो जाएगा। प्यार यदि बढ़ गया तो आकर्षण बल जो है वो भी आपका बढ़ जाएगा, राइट। तो अणुओं के बीच प्यार यानी कि आकर्षण बल, आकर्षण बल की क्या, की कमी। बात समझ में आई? तो भैया जिसमें भी बहुत ध्यान से देखेंगे, देखो जब गलनांक और क्वथनांक कैसा होगा, यदि कम होगा, इसका मतलब यह हुआ कि प्यार जो है उसकी कमी है, अणु जो है वो बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से एक दूसरे को अट्रैक्ट नहीं कर रहे, उनके बीच में जो आकर्षण बल है उसकी क्या हो रही है, तो भाई कमी हो रही है। बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी। अब यदि इसके बीच में कमी हो रही है तो होगा क्या, गलनांक क्वथनांक ऑटोमेटिकली कैसा हो जाएगा भाई, कम हो जाएगा। इसलिए आपने देखा होगा कि जब हम आयनिक की बात करते हैं, जब हम बात करते हैं कि इसकी भाई आयनिक, जब हम बात करते हैं कि इसकी आयनिक की, तो यहां पर जो गलनांक और क्वथनांक होता है, इंग्लिश में लिख दें एमपी और बीपी, एमपी और बीपी जो है वो कैसा होता है? तो भैया ज्यादा होता है। बोलो यस सर, बात समझ में। और यदि आप बात करते हैं सहसंयोजक की, यदि आप बात करते हैं सहसंयोजक की, बात समझ में, तो यहां पर आपका जो एमपी और बीपी होगा ना वो कैसा होगा पता है? कम होगा, खत्म खेल। बात समझ में। चलो आ जाओ ऑप्शंस को निपटाते हैं। <clears throat> तो वही कह रहे हैं कवि यहां पर कि सहसंयोजी यौगिक का जो गलनांक है वो कैसा है भाई? कम है, मतलब प्यार की कमी है। किसकी कमी है? इसको प्यार की कमी है। बात समझ में, तो बहुत ध्यान से देखिएगा। सहसंयोजी अणु दुर्बल वंडरवॉल बलों द्वारा बंधे होते हैं। सहसंयोजी आबंध कम ऊष्माक्षेपी होते हैं। सहसंयोजी आबंध आयनिक आबंध की अपेक्षा दुर्बल होता है। सहसंयोजी अणु निश्चित आकार रखते हैं। तो भाई ये तो गलत ही हो गया, ये सही होना चाहिए। बात समझ में आ रही है। तो दुर्बल वंडरवॉल बल यदि इनके बीच में लगेगा तो इसके कारण क्या होगा कि अणुओं के एक दूसरे से प्यार बहुत ज्यादा नहीं होगा। थोड़ी ऊष्मा देने पर क्या हो जाएगा कि वो जो अणु है एक दूसरे से दूर चले जाएंगे और उसके कारण वो अपनी अवस्था को परिवर्तित कर देंगे। और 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 कम तापमान पे भी यदि वो द्रवित अवस्था में है तो गैस में परिवर्तित हो जाएंगे, यदि वो ठोस अवस्था में है तो द्रव में परिवर्तित हो जाएंगे। क्लियर है कहानी? बोलो यस सर, बहुत शानदार वाला। आप इसको नोट करेंगे कॉपी में, हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए चलिए भाई, तो आपने इसको अपनी कॉपी में क्या कर लिया है, नोट कर लिया है। हम चलने वाले हैं आगे, हम देखने वाले हैं कुछ और इंटरेस्टिंग चीजें। चलो, दोनों स्पीशीज के अणुओं के लिए एक समान आकृति वाले स्पीशीज युग्म का पता बताना है जी, ठीक है जी। हाइब्रिडाइजेशन बनाएंगे, हम क्या करने वाले हैं, आकृति बनाएंगे और आंसर दे देंगे। चलो BF3 की यदि हम बात करते हैं तो भैया BF3 हो जाएगा आपका sp2, ये हो जाएगा आपका sp3, राइट, ये हो जाएगा आपका पांच और पांच, हाँ तो ये हो जाएगा आपका sp3d, ये हो जाएगा आपका sp3d2। यहां पर यदि हम देखेंगे देन sp3, ये वाला हो जाएगा आपका sp3d। XeF2 की यदि आप बात करेंगे तो भाई ये हो जाएगा आपका sp3d2, और CO2 की यदि आप बात करते हो तो भैया ये हो जाएगा sp। बात समझ में आई? तो कैसे भी जब बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हो, जब हाइब्रिडाइजेशन या संकरण का कॉन्सेप्ट बहुत शानदार तरीके से दिमाग के अंदर सेट होता है, तो आप जल्दी से सबके संकरण लिख सकते हो। बात समझ में आई? अब जैसे ही आपने सबके संकरण लिख दिए, अब आपको आकृति बतानी पड़ेगी। क्या बनानी पड़ेगी? आकृति। तो चलो सबके हम डायग्राम बनाते हैं। बहुत शानदार कहानी, पर यार मैं कितने बनाऊंगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मतलब ठीक है जी, निपटा देंगे जी। चलो जी बहुत बढ़िया। तो BF3 की यदि हम बात करेंगे भैया तो ये क्या हो जाएगा, तो बबुआ बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है, ये बन गया आपका BF3। हम यदि PCl3 की बात करते हैं, right, so this will turn into what what what, पहला क्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, ये तीसरा क्लोरीन, और भैया यहां पर आपके जो है युग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन पेयर भी जिसे आप कहते हो। PF5 की यदि हम बात करते हैं, PF5 की यदि हम बात करते हैं sp3d है इसमें, मतलब कि ऐसा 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 यहां पर हमारा, और भैया ये लो पहला फ्लोरीन, और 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 रुको, और ये लो, और ये लो, और ये लो, और ये लो, चलो चलो चलो, और ये चलो, इस तरीके से हमने बना दिया। अब यदि हम IF7 की बात करते हैं, राइट, IF7 की यदि हम बात करेंगे तो भैया ये आपका आयोडीन हो गया, 7 और 5 12 है, तो मुझे बनाना पड़ेगा यहां पर आयोडीन, बोलो यस सर, और ऊपर नीचे दाएं बाएं ऐसा, और ठीक है मैं लगा दूंगा यहां पर कौन सी चीज, तो भाई मैं लगा दूंगा यहां पर आपके फ्लोरीन। चलो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, यार एक आकृति वाले तो दोनों मिले ही नहीं। अब देखते हैं ये तीसरा वाला जो है इसको अपन कहां बनाएंगे, ये उधर बना रहे हैं बेटा, ठीक है। चलो लिख भी देते हैं और भी इंटरेस्टिंग है। देखो इसको BF3 कह रहे हैं, बोलो यस सर, ये हो गया BF3, ये क्या हो गया आपका PCl3 हो गया, बोलो यस सर, बहुत शानदार वाली बात। ये हो गया आपका PF5, बहुत मजेदार बात। ये हो गया आपका IF5, 1 2 3 4 5। चलो क्या बनाना है भाई, तो अभी अपने को बनाना है CCl4 और SF4, CCl4 बनाना है और SF4 बनाना है। और तो एक काम करो जल्दी से जो है CCl4 बनाओ, SF4 बनाओ, नीचे के दोनों बनाओ, बढ़ते हैं आगे, हरिअप। तो बहुत शानदार वाली बात, CCl4 की हम बात करेंगे भैया, ये रहा CCl4, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो भाई C यहां पर आ जाएगा कार्बन, पहला क्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, तीसरा क्लोरीन, चौथा क्लोरीन, ये CCl4 बन गया। साथ में इसका जो पड़ोसी है वो है SF4, ठीक है जी, मतलब कि हाइब्रिडाइजेशन उसमें sp3d है। चलो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा, मुझे चार जो है फ्लोरीन लगाने पड़ेंगे यहां पर, और यहां पर जो है SF4 हो गया। तो भैया यहां पर जो है उसका क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन पेयर बन जाएगा। यार वहां पर भी मामला नहीं जम रहा। लास्ट वाले को देख लेते हैं, अंतिम जो कोशिश है वो कर लेते हैं। XeF2 की बात करते हैं, तो भाई ये कैसा हो जाएगा आपका, तो इसमें है sp3d2। चलो तो ये हो गया आपका Xe 1 2 3 4, ये लो। चलो मुझे एक फ्लोरीन यहां पर रखना है, बोलो यस सर, एक यहां पर रखना है, बोलो यस सर, पक्का।
हम्म, इसके पास है आठ, नहीं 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 नहीं, जेनॉन के पास अंतिम कक्षा में आठ, फ्लोरीन की संख्या दो, टोटल हो जाएंगे आपके पास दस बटे दो पांच, एस पी थ्री डी। चलो तो ये जेनॉन हो गया, बोलो यस सर, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा। हम बात करने वाले हैं भाई, ये फ्लोरीन हो गया, ये भी फ्लोरीन हो गया, और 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 नहीं, यहां पर नहीं, कहां पर, तो फ्लोरीन को दूर दूर रखते हैं बेटा हमेशा। फ्लोरीन जो रहता है उसको जितना दूर से देखो क्या है, फ्लोरीन के आपस में बनती नहीं है, साइज कम होता है, इलेक्ट्रॉन्स के बीच में भयंकर प्रतिकर्षण या रिपल्शन होता है, तो फ्लोरीन के आपस में बनती नहीं है, इसलिए फ्लोरीन को हमेशा दूर दूर रखने का, नहीं तो क्या करेंगे वो उस संरचना को तहस नहस कर देंगे, दैट्स ऑल। ठीक है जी, बोलो यस सर। लो भैया, लो भैया, इस कहानी को हम आगे लेकर चलेंगे भैया, बहुत शानदार वाली बात। तो ये तो रेखीय दिख रहा है मेरे को, और यदि हम CO2 की बात करेंगे तो भैया ये आपका हो जाएगा C double bond O, C double bond O। अब यदि हम देखें राइट, तो भाई ये वाला जो है ना ये भी रेखीय है, बोलो यस सर। यदि हम इसकी बात करेंगे तो ये भी कैसा होगा, तो भाई रेखीय होगा, ये भी कैसा होगा, तो ये रेखीय होगा। पर यदि आप बाकियों की बात करोगे तो एक समान आकृति आ ही नहीं रही है, इसका मतलब क्या होगा, यही जो है वो हमारा सही जवाब होगा। क्या बात है, कहानी कैसी है, बड़ी शानदार। यही क्या होगा हमारा, दो का हो गया, यही क्या होगा हमारा सही जवाब होगा। बात समझ में आ रही है? तो देखो सीयूईटी की बात करें, JEE की बात करें, या फिर हम बात करें NEET की, राइट, ऐसे वाले क्वेश्चन एकदम फेवरेट होते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर से, इसलिए आपने मैक्सिमम क्वेश्चंस इसी पार्ट से देखे होंगे। ठीक है जी, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सबका संकरण निकालना है, पहली बात। दूसरी बात सबका, पहली बात तो ये कि सबका पहले संकरण निकालना है, दूसरी जो बात है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आपको सबकी संरचना बनानी है, और संरचना जब आप बनाओगे तो इलेक्ट्रॉन युग्म जो होगा उसको आपको काउंट करना ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन युग्म जो है उसको आपको काउंट नहीं करना है। ठीक है जी, स्क्रीनशॉट लिया जाए, हम बढ़ेंगे आगे, हरी अप। चलो बहुत शानदार वाली बात, हम थोड़ा और आगे बढ़ने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं इन चार में आबंध कोण सबसे छोटा किसमें होगा। मैं काम करता हूं, मैं सबके जो है हाइब्रिडाइजेशन लिख देता हूं यहीं पर, उसके बाद आप सबकी जो है संरचना बनाने वाले हैं, ये कहानी बड़ी आसान हो जाएगी। चलो भाई, H2S है तो ये हो जाएगा बेटा sp3, ये भी हो जाएगा बेटा sp3, ये हो जाएगा बेटा sp2, और ये हो जाएगा बेटा आ, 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 तो ये भी हो जाएगा आपका sp3। संकरण जितना कम कोण यानी कि एंगल उतना ज्यादा। संकरण यदि sp है तो एंगल कितना होता है भाई, 180 होता है। आप ध्यान से देखो, sp यदि है तो थीटा कितना होता है, 180 होता है। कैसे पता चला? तो ये आपने A रखा, या आपने B रखा, या आपने B रखा, एंगल कितना बनाया तो 180 डिग्री बनाया। यदि आप sp2 के बारे में बात करोगे, थीटा जो है वो कितना होगा, 120 डिग्री होगा। कैसे पता चला? तो ये बोरॉन रखा, ये लो ये लो, बात समझ में आई, और ये फ्लोरीन लगा दिया, तो आप यदि एंगल देखेंगे तो कितना हो गया भाई, 120 हो गया। बात समझ में आ रही? बोलो यस सर, ठीक है। और कोण पर कौन असर डालता है, बहुत ध्यान से देखिएगा, कोण पर असर डालते हैं इलेक्ट्रॉन युग्म। कोण पर कौन असर डालते हैं, तो बहुत ध्यान से देखेंगे भाई, जितने भी इलेक्ट्रॉन युग्म होंगे वो किस पर असर डालेंगे, तो भाई कोण पर असर डालेंगे। इसका मतलब ये कि यहां कहीं पर छुपी हुई है वीएसईपीआर थ्योरी। इसका मतलब ये हुआ कि यहां कहीं पर कौन छुपी हुई है, तो आपने कहा सर यहां पर छिपी हुई है कौन, वीएसईपीआर थ्योरी। खेल कैसा खत्म, ठीक है जी। चलो तो सबके हम क्या करने वाले हैं भाई, हम सबके जो है डायग्राम बनाएंगे। आप तो पहले इसको नोट कर लो बेटा, ठीक है। चलो इसको यहां से मैं मिटाता हूं, इस खेल को मैं थोड़ा और आगे लेकर चलता हूं, है ना, जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग है। चलिए आ जाइए। तो भैया ठीक है, मेरे पास चार है, मैं चारों बना दूंगा। H2S बनाते हैं सबसे पहले अपन। चलो ये रहा सल्फर, पहला हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, पहला इलेक्ट्रॉन युग्म, दूसरा इलेक्ट्रॉन युग्म। दो इलेक्ट्रॉन युग्म है, चार इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल आपस में बनती नहीं है। भयंकर वाला तगड़ा वाला क्या होगा, जो है एक दूसरे से प्रतिकर्षण होगा जी। NH3 बनाते हैं अपन लोग, ठीक है, NH3 बनाते हैं। चलो आ जाओ NH3, तो भैया एक ही इलेक्ट्रॉन युग्म होगा और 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 ये लो। उसके बाद हम बात करेंगे BF3 की। BF3 मतलब कि ये रहा आपका बोरॉन, ये पहला फ्लोरीन, ये दूसरा फ्लोरीन, ये तीसरा फ्लोरीन। बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़ी शानदार सी कहानी है, ठीक है। और उसके बाद है हमारे पास क्या, SiH4, मतलब कि जैसे CH4 बनता है वैसे ही बन रहा है सिलिकॉन टेट्राहाइड्रेट, है ना, सिलिकॉन हाइड्रेट भी इसे हम कह सकते हैं। तो भाई इसको हम यहां बना देते हैं। चलो Si हो गया, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये लो भैया, ये लो भैया, ये लो भैया। अब मेरी बात बड़े ध्यान से सुनिएगा बेटा, देखो <clears throat> सबके जो है हम क्या बनाने वाले हैं भाई, तो एंगल्स बनाने वाले हैं। सबके जो है हम क्या बनाने वाले हैं, तो भैया एंगल्स बनाने वाले हैं। सबके हम एंगल बनाएंगे, कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग हो जाएगी। चलो आ जाओ। अब देखो यहां पर जो एंगल होगा, क्योंकि sp2 हाइब्रिडाइजेशन है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, तो आपने कहा सर ये तो ना 120 डिग्री हो जाएगा, सबसे ज्यादा एंगल इसी में होगा। बात समझ में। अब यहां पर एंगल कितना होगा, तो देखो होना चाहिए 109, sp2 जो होगा उसमें एंगल आपका जो होना चाहिए वो होना चाहिए भैया 109, पर इलेक्ट्रॉन ने आकर यहां पर पूरा का पूरा खेल बिगाड़ दिया। बात समझ में आ रही है? इलेक्ट्रॉन ने कहा कि नहीं, ऐसे थोड़ी होने देंगे हम भैया, हमारे बीच में है तगड़ा वाला क्या, प्रतिकर्षण बल, रिपल्सन फोर्स। बात समझ में आ रही है? इसलिए ये एंगल हो जाएगा 107 डिग्री। बात समझ में आ गई? ये जो एंगल है ये और कम हो जाएगा, कितना हो जाएगा भैया, तो 105 डिग्री के आसपास। ऑन द सेम वे देखो यहां और कम क्यों हुआ, क्योंकि यहां पर वीएसईपीआर थ्योरी और भयंकर लगी। Valence shell electron pair repulsion theory ने तहलका मचा के रखा हुआ है, इलेक्ट्रॉन के युग में एक दूसरे से दूर जाने की पूरी ताकत लगा रहे हैं। बात समझ में आ रही है? और इसके कारण बेसिकली क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन के युग में क्योंकि दूर दूर जा रहे हैं, इसलिए ये आपका जो मॉलिक्यूल यानी कि अणु है ये कैसा हो गया, तो भाई दब गया, और इसकी एंट्री होती है 105 डिग्री के साथ में, भैया ये बेचारा 109 डिग्री के साथ। बात समझ में आ गई? तो सबसे कम जो होगा वो किसमें होगा, तो भाई H2S में होगा, और सबसे ज्यादा किसमें होगा, तो BF3 में होगा। चलो भैया, चलो भैया, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी, ठीक है जी। चलिए तो अब हम यहां पर क्या करते हैं, बस खेल खत्म हो चुका है। हम यहां पर क्या करने वाले हैं, सबसे छोटा पहले लिख-, लिखना है, सबसे छोटू पहले लिखना है। तो ये लिखा मैंने H2S, इससे बड़का कौन है भैया, तो इससे बड़का है आपका NH3। चलो ये मैंने लिखा H2S, इससे बड़का कौन है, तो भैया वो है आपका NH3। इससे बड़ा कौन है, राइट, तो वो है आपका SiH4। इससे बड़ा कौन है, तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है, BH3। क्लियर है, बोलो यस सर। क्लियर है, बोलो यस सर। क्लियर है, बोलो यस सर। तो भैया आंसर में भी हम देख लेते हैं, तो ये वाला तो गलत हो गया, ये अमोनिया से शुरू हो रहा है, ये भी गलत हो गया। हाँ जी, हाँ जी, आइए जी, ये बिल्कुल सही होगा और ये गलत हो जाएगा अपना। तो भैया ये अपना होगा बेटा सही ऑप्शन। हम क्रॉस चेक करेंगे, कहानी बड़ी कैसी है, इंटरेस्टिंग है, नोट कर लो, ठीक। अब मेरी बात बड़े ध्यान से सुनिए, किसी अणु की संरचना क्या होगी ये बताता है हमको हाइब्रिडाइजेशन यानी कि संकरण। किसी अणु की संरचना क्या होगी ये हमको बताता है संकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन। पर किसी अणु में संरचना में इलेक्ट्रॉन की दादागिरी के कारण, किसी अणु के अंदर संरचना में इलेक्ट्रॉन की दादागिरी के कारण जो उसमें चेंज आता है, परिवर्तन आता है, वो बताती है अपने को कौन, वीएसईपीआर थ्योरी यानी कि वेस्पर थ्योरी। ठीक है, नोट कर लो।
पक्का बोलो यस सर, बहुत शानदार वाली बात। हम चलेंगे अगले वाले सवाल की तरफ। आइए, एसिटिलीन अणुओं में कार्बन परमाणु जुड़े होते हैं कैसे? तो आप जानते हो कि सर ये जो चीज है ना, ये पता है क्या, C H one two three और फिर आपने सी एच यहां पर लगा दिया, राइट? बोलो yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. अरे भाई बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी। पहला वाला जो है वो क्या होगा आपका, सिग्मा बॉन्ड होगा। हालांकि सिग्मा बॉन्ड बीच वाला होता है और बाकी के, इसको बड़ा बना लेते हैं ना, रुको इसको बड़ा ही बना लेते हैं, काहे परेशान होते हैं, इसको अपन बड़ा ही बना लेते हैं। लो सी एच पहला, दूसरा और तीसरा, और ये यहां पर भैया सी एच हो गया। बहुत शानदार वाली बात। पहला जो है वो होगा आपका sigma, then pi, then pi, तो ये हो जाएगा आपका एक सिग्मा। सिग्मा जो है वो अक्षीय होता है, पाई जो है वो निरक्षीय होते हैं, और दो जो है वो क्या हो जाएंगे, तो भैया पाई हो जाएंगे, ए नहीं पाई हो जाएंगे। एक सिग्मा दो पाई, एक सिग्मा दो पाई, एक सिग्मा दो पाई, और भैया कहीं है क्या, तो एक सिग्मा वन दो पाई वन, ठीक है जी, यही होगा अपना सही ऑप्शन, सही ऑप्शन, सही ऑप्शन, सही ऑप्शन, खत्म बात, ठीक है। चलो अगला सवाल और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग, राइट, बहुत ध्यान से इसको हम देखने वाले हैं। हम बात करेंगे भैया sp3d संकरण में सम्मिलित डी कक्षक जो है वो इनमें से कौन सा होगा, जल्दी बताओ। sp3 संकरण में सम्मिलित डी कक्षक जो है वो इनमें से कौन सा होगा, ठीक है पक्का, अब बताइए, फिर बढ़ते हैं आगे। चलिए भैया, तो आपका आंसर जो है वो पहुंच गया होगा और बहुत ध्यान से देखेंगे। अब मैं कह रहा हूं मेरे को बनाना है PCl5, क्योंकि एक उदाहरण यदि हम लेंगे तो आम के आम और गुठलियों के दाम, मतलब क्वेश्चन का क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट का कॉन्सेप्ट, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो एक PCl5 की यदि मैं बात करूंगा तो मेरे पास फास्फोरस है, अब फास्फोरस है तो भाई 15 होगा, 15 होगा तो क्या होगा, बहुत ध्यान से देखना, 15 होगा तो 2 होगा, 8 होगा, 5 होगा। यदि ऐसा होगा तो फिर क्या होगा, 1s2 होगा, देन 2s2 होगा, देन 2p6 होगा, उसके बाद 3s2 होगा एंड 3p3 होगा। यही वाली कहानी है, बोलो यस सर। अब यदि इसको मैं बनाने की कोशिश करता हूं तो यहां पर जो फास्फोरस है उसको क्या करना है, फास्फोरस को यहां पर 5 आबंध बनाने हैं। 5 क्या बनाने हैं भाई, आबंध बनाने हैं। आपने कहा हाँ जी सर 5 आबंध तो बनाने, किसको बनाने, तो भाई फास्फोरस को बनाने, राइट। चलिए तो हम क्या करने वाले हैं, हमने यहां पर कक्षक बना दी और, और, और हमने 3 इलेक्ट्रॉन्स को यहां पर पटक के मारा। बात समझ में आ रही, 3 इलेक्ट्रॉन्स को हमने यहां पर ऐसे पटक दिया। चलिए शानदार वाली कहानी। तो अब अपना S तो आ गया, P आ गया, अब सवाल पैदा होता है कि सर D की जो एंट्री है वो कैसे होती है। तो देखो भैया थ्री एस तो आ गया, थ्री पी भी आ गया, पर यहां पर थ्री डी जो है वो कैसा है, खाली पड़ा हुआ है।
बात समझ में आई। अब यदि हम कहेंगे भाई हमको पांच आबंध बनाना है, तो पांच आबंध बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन का फ्री रहना भी तो जरूरी है ना। इलेक्ट्रॉन यदि युग्मित है तो बॉन्ड कैसे बनाएगा? बड़ी सिंपल सी कहानी। तो इलेक्ट्रॉन को बॉन्ड बनाने के लिए फ्री रहना, मुक्त रहना बहुत जरूरी है। क्लियर है कहानी? बोलिए यस सर। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? देखो बहुत शानदार सी बात, यहां कहीं पर डी एग्जिस्ट करता है, देखो इसको हम बोलेंगे ग्राउंड स्टेट, धरावस्था। बात समझ में आ रही है? इसको हम लेकर जाएंगे किस पर? एक्साइटेड स्टेट, यानी कि उत्तेजित अवस्था में। और ये जो एक इलेक्ट्रॉन आपको यहां पर दिख रहा है ना, ये यहां से ट्रैवल करेगा कहां पर? यहां पर, राइट। और अब जो इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे वो कुछ इस तरीके से हो जाएंगे, बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा आप सभी, राइट। पहला डिब्बा, उसके बाद तीन डिब्बे, और उसके बाद भैया एक डिब्बा और, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और एक पांचवा। तो एक इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉन जो है वो यहां पर आकर कैसा हो जाएगा? तो भाई शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो पांच इलेक्ट्रॉन्स अपन ने बना दिए। बड़े इंटरेस्टिंग सी कहानी। अब जैसे ही मैंने पांच इलेक्ट्रॉन्स यहां पर बनाए, राइट, तो यही पूछा गया कि ये वाला जो डी है वो कौन सा है। तो हमेशा ध्यान से देखेंगे, बहुत सारे बच्चे इसको डी एक्स वाई लिखते हैं, पर बेटा ये डी एक्स वाई नहीं है। ये कौन सा आपका कक्षक होगा? तो डी जेड स्क्वायर होगा, ये ऐसा होगा, डी जेड स्क्वायर होगा। यदि आप यहां पर बात करेंगे तो ये थ्री डी जेड स्क्वायर होगा। क्लियर है कहानी? बोलिए यस सर। तो डी जेड स्क्वायर वो आपका कक्षक होगा जहां पर एस से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, जंप मारेगा और पहुंच जाएगा कहां पर? तो भैया डी ऑर्बिटल में। क्लियर है कहानी? बोलिए yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. और यही होगा अपना सही जवाब, ठीक है। चलो बहुत मजेदार बात, हम अगले सवाल की तरफ चलेंगे। अच्छे सवाल है भैया। निम्नलिखित में से कौन सी स्पीशीज प्रतिचुंबकीय प्रकृति वाली होती है? प्रतिचुंबकीय, बहुत ध्यान से देखना। देखो दो चीजें हैं जिसको हमने देखा है, अनुचुंबकीय, बोलो यस सर, और एक होता है भैया प्रतिचुंबकीय। चलो अब सवाल पैदा होता है कि अनुचुंबकीय क्या होता है और प्रतिचुंबकीय क्या होता है। तो भैया अनुचुंबकीय को अपन क्या कहते हैं भाई? पैरामैग्नेटिक कहते हैं। प्रतिचुंबकीय आपका जो होगा इसको हम डायमैग्नेटिक कहेंगे। अनुचुंबकीय में क्या होते हैं? देखो ऐसे याद रखो, अ फॉर अनु और अ फॉर क्या होगा? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। क्या होंगे? तो भैया अयुग्मित इलेक्ट्रॉन यदि होंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे भाई? अनुचुंबकीय बोलेंगे। और ये कैसे होंगे? तो यहां पर युग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। कहां पर? कहां पर? तो अंतिम कक्षक में। कहां पर? तो भैया अंतिम कक्षक की यदि हम बात करते हैं, यदि हम लास्ट ऑर्बिटल की बात करते हैं, तो वहां पर यदि इलेक्ट्रॉन्स आपके यदि देख, देखो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मतलब एक ही इलेक्ट्रॉन होगा, युग्मित है मतलब दो इलेक्ट्रॉन होंगे। बात समझ में आ रही है? तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी ये कहानी, ठीक है। देखिए तो अनुचुंबकीय अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, प्रतिचुंबकीय आपके युग्मित इलेक्ट्रॉन। भैया ऊपर वाला पैरामैग्नेटिक है, नीचे वाला जो है डायामैग्नेटिक है, ठीक है जी। चलो अब कैसे बताओगे कि निम्नलिखित में से कौन सी स्पीशीज प्रतिचुंबकीय प्रकृति वाली है, प्रतिचुंबकीय है, इसका मतलब इसके पास सारे के सारे युग्मित इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। तो देखो भैया, प्रतिचुंबकीय होने के लिए कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या का सम संख्या होना जरूरी है। बहुत ध्यान से देखना, इसके लिए जो कुल इलेक्ट्रॉन है, कुल इलेक्ट्रॉन है वो सम संख्या होना बहुत जरूरी है, क्योंकि विषम संख्या यदि होगी, बात समझ में आई, यदि भाई विषम संख्या होगी तो फिर खेल बिगड़ जाएगा ना। तो कुल इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसे होने चाहिए, सम संख्या होनी चाहिए। कुल इलेक्ट्रॉन हम यहां पर निकालते हैं, दो हीलियम के चार प्लस, तो यहां पर टोटल अपन इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हैं। रुको, हम लिखते हैं कुल इलेक्ट्रॉन, बहुत शानदार वाली बात। तो कुल इलेक्ट्रॉन यहां पर कितने, तो भाई तीन, यहां पर कुल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो यहां पर तो दो ही होंगे, यहां पर एक होगा और यहां पर भी तीन होंगे। बात समझ में आ गई। तो ये तो भैया ऐसे ही बन गया, मतलब डीप में जाना ही नहीं पड़ा है, मोटी बनानी ही नहीं पड़ी। बात समझ में आई। तो जहां पर आपके पास कुल इलेक्ट्रॉन सम संख्या वाले होंगे, बात समझ में आ रही है, बोलो यस सर, वो आपका होगा डायमैग्नेटिक यानी कि प्रतिचुंबकीय। क्लियर है कहानी? बोलो yes sir, yes sir, yes sir. और इसको हम प्रतिचुंबकीय क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो चुंबकीय क्षेत्र होता है, मैग्नेटिक फील्ड होती है, उससे दूर जाने की कोशिश करता है। बात समझ में आई। और अनुचुंबकीय जो है उसको मैग्नेटिक फील्ड से है प्यार, वो प्यार, वो फील्ड की तरफ जाने की कोशिश करता है। बात समझ में आई, खत्म। चलो तो ये हो गया अपना आंसर। अपन ने जो है तहलका मचा दिया, अपन ने जो है वो क्या मचा दिया, तो भैया तहलका मचा दिया। ठीक है, नोट कर लो। अब आप बोलेंगे सर इसके पास जो कुल इलेक्ट्रॉन दो हैं वो किस तरीके से कनेक्टेड है, तो बेटा वो भी मैं आपको बता देता हूं, है ना, ताकि आपका बढ़िया वाला रिवीजन हो जाए। देखो आप जानते हो कि यहाँ पर ऊपर की तरफ ऊर्जा होगी, बोलो यस सर। हम H2 का मॉलिक्यूल बना रहे हैं, बोलो यस सर। एक इलेक्ट्रॉन यहां पर होगा, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर होगा। हम ये है MOT बनाएंगे, ठीक है। आप जानते हो कि भैया ये जो है ये आपका सिग्मा और ये आपका सिग्मा स्टार वाले कक्षक होंगे, बोलो यस सर। तो आप यदि ध्यान से देखेंगे तो H2 में यहां पर भैया कितने इलेक्ट्रॉन्स है, तो आप बोलेंगे सर दो इलेक्ट्रॉन्स है। अब जैसे दो इलेक्ट्रॉन्स हुए, युग्मित इलेक्ट्रॉन यदि आपको दिख रहे हैं तो वो हो जाएगा आपका क्या, प्रतिचुंबकीय। बात समझ में, पर कैसा, अंतिम कक्षक। तो यदि आप हाइड्रोजन की बात करोगे तो यही क्या होगा, अंतिम कक्षक होगा। ठीक है, नोट कर लो, बढ़िया वाली बात है। ठीक है जी, बोलो यस सर, बोलो यस सर, बोलो यस सर। थोड़ा और आगे हम बढ़ेंगे। अब पूछा गया है निम्न में से किस अणु आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। बात समझ में आ रही है। तो सीधी सी बात है, देखो <clears throat> आपके पास यदि सम संख्या है, ठीक है, मतलब मैं कह रहा हूं आपसे बहुत ध्यान से देखना, आपको क्या करना है भाई, आपको ये जितनी भी चीजें दिख रही हैं, जितने भी आपको यहां पर आयन दिख रहे हैं, अणु दिख रहे हैं, इसके अंदर परमाणु के अंदर कुल इलेक्ट्रॉन देखने हैं। ठीक है, तो मैं यहां पर एक सिंपल सा रूल लिख देता हूं कि भाई अणु या आयन में कुल इलेक्ट्रॉन, अणु या आयन में कुल इलेक्ट्रॉन की यदि हम बात करें, बात समझ में आई, तो भैया दो चीजें हो सकती हैं बेटा। यदि कुल इलेक्ट्रॉन आपके सम है और विषम है, दो ही हो सकते हैं ना, सम हो सकता है विषम हो सकता है, ठीक है। यदि कुल इलेक्ट्रॉन की संख्या आपके पास यदि विषम है तो बस ये खत्म हो गया खेल, ये हमेशा जो है वो अणु ही होगा, अनुचुंबकीय ही होगा, बात खत्म हो गई, हमेशा पैरामैग्नेटिक होगा। बात समझ में आ रही है भाई, अनुचुंबकीय होगा, इसको दिमाग के अंदर सेट कर लो, अनुचुंबकीय, खत्म खेल। तो ये जो है विषम इलेक्ट्रॉन यदि है तो ये हमेशा जो है अनुचुंबकीय ही होगा। पर यदि आप सम इलेक्ट्रॉनों की बात करते हो तो अब यहां पर फिर दो ऑप्शन आ सकते हैं भैया, ये अणु भी हो सकता है और प्रति भी हो सकता है, अनुचुंबकीय भी हो सकता है और कैसा, तो भाई प्रतिचुंबकीय भी हो सकता है, ठीक है। अब जैसे यहां पर मैं उदाहरण लेता हूं, विषम इलेक्ट्रॉन किसमें किसमें होंगे, तो भाई CO में होंगे, और किसमें होंगे, तो O2 नेगेटिव में होंगे। आप देख लो सब में विषम नहीं, इसमें तो सम होगा, इसमें देख लो आप, ठीक है। उसके बाद O2 प्लस में आप देख लो, उसके बाद NC में आप देख लो, इन सब में विषम इलेक्ट्रॉन होंगे बेटा। तो बाय डिफॉल्ट जो है ये कैसे हो जाएंगे, तो भाई अनुचुंबकीय हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है। वहीं के वहीं यदि हम बात करते हैं कि भैया सम इलेक्ट्रॉन है, मतलब कुल आपके जो इलेक्ट्रॉन है वो है दो चार पांच, दो चार छह आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह, जो भी जहां तक गिनती आती है, सम इलेक्ट्रॉन है, तो भाई अणु भी हो सकता है और प्रति भी हो सकता है। समझते हैं, बहुत ध्यान से देखना, मैं सबके इलेक्ट्रॉन भी लिख देता हूं, ठीक है। अब जैसे इसके आप इलेक्ट्रॉन देखोगे तो कितने, तो आप बोलोगे सर नाइट्रोजन के हमारे पास सात हैं, कार्बन के हमारे पास छह हैं, हमने तेरह बना दिए। O2 माइनस में कितने होंगे, तो भाई पंद्रह होंगे, सोलह सॉरी पंद्रह और एक जोड़ा, सोलह और एक जोड़ा तो सत्रह होंगे, इसमें कितने होंगे, तो भाई पंद्रह होंगे, ठीक है। तो कुल इलेक्ट्रॉनों की यदि संख्या आपकी कैसी है भाई, विषम है, बहुत ध्यान से देखेंगे, कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या यदि आपके विषम है तो भैया एक इलेक्ट्रॉन तो अयुग्मित बचेगा ही बचेगा लास्ट में, सबको तो प्यार मिल जाएगा अपना, पर लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो तड़प रहा होगा। बात समझ में आ रही है। और तब वो निर्माण करेगा किसका, तो भैया अनुचुंबकीय यानी कि पैरामैग्नेटिक आपके मॉलिक्यूल का या फिर आयन का। चलो अणु में हम देख लेते हैं कि अणु कैसे होगा। जैसे हमने एक उदाहरण लिया, ठीक है, जैसे हमने उदाहरण लिया कौन सा, तो भाई हमने उदाहरण लिया कौन सा, तो हमने O2 लिया और ये हमने N2 लिया। बात समझ में। अब यदि आप N2 की बात करोगे <clears throat> तो N2 के पास कुल इलेक्ट्रॉन जो है वो कितने हैं? तो भैया देखो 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 14 इलेक्ट्रॉन है। O2 के पास कुल 16 इलेक्ट्रॉन है। बात समझ में पर O2 कैसा है? तो भैया आपका अनुचुंबकीय है और आपका N2 कैसा है? तो ये प्रतिचुंबकीय है। बात समझ में आ गई बच्चों, यही सत्य है, यही दिमाग के अंदर फिट रखना है, यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है जी, चलिए, तो विषम है अनुचुंबकीय फिक्स्ड, सम है तो अनु भी हो सकता है और आपका प्रतिचुंबकीय भी हो सकता है। क्लियर है बात? बोलो यस सर। बढ़ते हैं आगे, आइए। कभी क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से किस अणु आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है नहीं है, मतलब युग्मित इलेक्ट्रॉन है। युग्मित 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 युग्मित। ठीक है, सबसे पहले अपन निकालते हैं कुल इलेक्ट्रॉन। चलो, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है मतलब युग्मित हैं सारे। चलो भाई, कुल, कुल इलेक्ट्रॉन यहां पर निकालते हैं, तो ये हो गए आपके 18, ये हो गए आपके बोरॉन के 10, ये तो ये दोनों तो अयुग्मित वाले ही होंगे। N2 प्लस, तो भाई ये हो गए 13, O2 16 और एक 17। चलो, तो ये दोनों तो वैसे बेचारे अलग हो गए, हटा दो इनको। चलो, तो ये दोनों तो वैसे ही अलग हो गए ना, ये अलग हो गया, ये अलग हो गया। अब B2 और O2 2 माइनस बचा है, और इसमें बोल रहे कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है, होंगे कि नहीं होंगे? तो भैया वही अपन देख लेते हैं, बड़ी सिंपल सी कहानी। ये दोनों तो नहीं होंगे, बात खत्म हो गई। चलो, तो अब एक बार अपने को क्या करना पड़ेगा, एमओटी की हेल्प से B2 बनाना पड़ेगा और एक बार भी अपने को O2 बनाना पड़ेगा। अपन O2 2 माइनस दोनों बना लेंगे, B2 बनाएंगे और O2 2 माइनस बना लेंगे, दोनों ही बना लेंगे। चलो भैया, तो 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 बहुत शानदार सी कहानी। चलो आ जाओ, एक तरफ हम बनाने वाले हैं क्या, तो एक तरफ हम बनाने वाले हैं B2 और एक तरफ हम बनाने वाले हैं O2 2 माइनस। बात समझ में आ रही है? इसके लिए भैया अपने को कक्षक बनाने पड़ेंगे, और कक्षक हमेशा जो है, कक्षक हमेशा जो है हम कौन से वाले बनाएंगे, तो P वाले बनाएंगे। ठीक है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि आप बोरॉन का देखेंगे तो ये हो जाएगा आपका वन एस टू, देन आपका टू एस टू, देन आपका टू पी वन। ऑक्सीजन की यदि आप बात करते हो राइट, तो भैया ये हो जाएगा आपका वन एस टू, देन आपका टू एस टू, देन उसके बाद टू पी, तो कितने, तो फोर। चलो, तो ये हमने बोरॉन के लिए तीन डिब्बे यहां पर बनाए। आपने कहा जी गुरुजी हमने तीन डिब्बे यहां पर भी बनाए। चलिए, उसी तरीके से यदि हम ऑक्सीजन के बारे में बात करते हैं बबुआ, तो हमने तीन डिब्बे यहां पर बनाए और बेटा तीन डिब्बे जो हैं वो हमने यहां पर भी बना लिए। बात समझ में आ गई? बोले यस सर। पर जब आप बोरॉन की बात करोगे ना, तो आपको क्या करना है, देखो आपको ना यहां पर पाई वाले डिब्बे बनाने और यहां पर एक डिब्बा बनाना है। ऊपर की तरफ तो ये फिक्स्ड रहता है, ऊपर की तरफ ये कैसा रहता है? तो भाई फिक्स्ड रहता है। वहीं के वहीं यदि आप बात करते हैं किसकी, राइट, वहीं के वहीं यदि आप बात करते हैं किसकी, ऑक्सीजन की यदि आप बात करते हैं, फ्लोरीन की यदि आप बात करते हैं, तो भैया नीचे जो है एक डिब्बा रहेगा और ऊपर जो है वो दो डिब्बे रहेंगे। ऐसा क्यों होता है? तो ये स्टेबिलिटी के लिए होता है और इसके बारे में डीप में हमने पढ़ा था एमओटी यानी कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के समय पर। चलिए अब इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना शुरू करते हैं ताकि ये कहानी जो है वो बड़ी ही सिंपल और इंटरेस्टिंग हो जाए। चलो बोरॉन है भैया एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, यहां से एक निकल कर आया, यहां से एक निकल कर आया, तो अंतिम कक्षा में आप देख रहे होंगे तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, युग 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 युग्मित, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। देखो बात समझ में, और जैसे इसके पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, अंतिम कक्षक का इलेक्ट्रॉन आपको देखना है भाई, ये हो जाएगा आपका अनुचुंबकीय। तो ये हो गया आपका अनुचुंबकीय, ये आपका प्रतिचुंबकीय बिल्कुल नहीं हुआ, तो ये हो गया आपका अनुचुंबकीय। तो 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 जैसे ही अनुचुंबकीय हुआ तो आपने यहां पर भी लगा दिया। तो भाई जाहिर सी बात है कि जो ऑक्सीजन होगा उसमें यदि आप दो इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करा दोगे तो ये बन जाएगा आपका क्या भाई, प्रतिचुंबकीय। बात समझ में आ रही है? तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, किसमें नहीं होते हैं? तो भाई O two, two minus में नहीं होते हैं। कैसे नहीं होते हैं उसको अपन देख लेते हैं, ऐसे कैसे नहीं होंगे, ठीक है चलो आ जाओ। तो अब ऑक्सीजन के लिए मैंने क्या किया, पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा, तीसरा, चौथा, राइट। फिर मैंने कहा भैया पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब टू माइनस दिख रहा है बेटा, तो आपने कहा सर दो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करा लेते हैं, चलो ये लो दो इलेक्ट्रॉन्स को गेन कराया, एक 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 एक, छह हो गए। अब बचे कितने? तो भाई दो दो, तो पहला दूसरा पहला दूसरा। अंतिम कक्षा को यदि आप देखेंगे तो सारे के सारे जो इलेक्ट्रॉन हैं इसमें कैसे हैं? तो भाई युग्मित है। कैसा है? तो बड़ी सिंपल सी कहानी है, सारे के सारे जो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर दिए हुए हैं वो कैसे हैं? तो भैया युग्मित हैं। और यदि सारे इलेक्ट्रॉन्स यहां पर युग्मित हैं, बात समझ में आई, और यदि सारे इलेक्ट्रॉन्स यहां पर कैसे हैं भाई, युग्मित हैं, क्लियर। तो ये कैसा होगा? तो भैया आपका प्रतिचुंबकीय होगा। तो बस क्लियर है कहानी, टीप लो इसको, ऐसे ऐसे लगा देना, ऐसे ऐसे लगा देना, मैंने नहीं लगाया, देखने में कॉम्प्लिकेटेड लगता है इसलिए, ठीक है जी। चलिए तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे अपनी कॉपी में, बहुत शानदार सी बात, ये अनुचुंबकीय होगा, वो प्रतिचुंबकीय होगा, ठीक है। यदि अंतिम कक्षा के इलेक्ट्रॉन कितने हैं भाई आपके, युग्मित हैं, प्रतिचुंबकीय, यदि आपके अयुग्मित हैं अनुचुंबकीय, दो ही केसेस हैं, सिंपल है कहानी, नोट कर लो पक्का। चलो आ जाओ बेटा, तो ये जो होगा हमारा सही आंसर होगा और हमने चेक किया, बिल्कुल सही बात। हम चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग। चलिए, निम्न में से किसमें हाइड्रोजन आबंध जो होगा भैया वो प्रबलतम होगा? अरे बाबा ये हुआ ना सवाल, बहुत शानदार क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखेंगे। देखो बहुत ध्यान से देखेंगे, एक, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूं, एक अणु का, कल भी हमने देखा था, कल मतलब इसके पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था, राइट, और हमने इस लेक्चर में भी अभी स्टार्टिंग में हाइड्रोजन आबंध के बारे में बात की थी। देखो, एक अणु का फ्लोरीन यदि दूसरे अणु के हाइड्रोजन से कनेक्टेड हो रहा है, बात समझ में आ रही है। वैसे तो हाइड्रोजन बॉन्ड के लिए कंडीशन ये है कि हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो इनमें से ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फ्लोरीन के साथ बनेगा, पर क्योंकि यहां पर आपका जो फ्लोरीन है, ठीक है, वो कैसा है, अत्यधिक ऋणात्मक है। फ्लोरीन कैसा है, तो बड़ी शानदार से कहानी भैया, अत्यधिक अत्यधिक ऋणात्मक है, अरे ऋणात्मक है, अत्यधिक ऋणात्मक है। बात समझ में आई? फ्लोरीन कैसा है, तो भैया भयंकर वाला क्या है, ऋणात्मक है। बात समझ में आ गई, तो बस बात खत्म हो गई ना। तो फ्लोरीन यदि ज्यादा ऋणात्मक है तो इसको ज्यादा स्ट्रांगली अपनी तरफ हाइड्रोजन क्या करेगा, खींच कर रखेगा। या फिर आप ये कह सकते हो कि जो फ्लोरीन है वो हाइड्रोजन को अपनी तरफ बहुत ज्यादा फोर्स के साथ खींच कर रखेगा। क्लियर है कहानी, बोलिए यस सर। तो बस सीधी सी बात, ये जो होगा आपका बेस्ट एग्जांपल हो जाएगा। याद रहे ये तो आपका हाइड्रोजन बॉन्ड है ही नहीं, ये तो आपका हाइड्रोजन बॉन्ड है ही नहीं, ये हाइड्रोजन बॉन्ड स्ट्रांग हो सकता था पर इधर वाले फ्लोरीन ने भी खींच कर रखा है तो ये भी नहीं हो सकता। बात समझ में आई? तो भैया ये आपका स्ट्रांग होगा और वही आपका क्या होगा भैया, आंसर होगा। ठीक है, क्रॉस चेक करेंगे, बिल्कुल सही बात। ठीक, चलो बहुत शानदार सवाल था। हम और आगे बढ़ने वाले हैं, हम देखेंगे अगले क्वेश्चन के बारे में कि यहां पर आपके पास एक निष्क्रिय अणु है XFe3 का एकल ध्रुवीय आघूर्ण शून्य है। इसका मतलब क्या होगा, बहुत ध्यान से देखना, इसका ध्रुवीय आघूर्ण जो है भैया वो क्या है आपका, शून्य है। X तत्व क्या होगा, बात समझ में आई? तो कुल ध्रुवीय आघूर्ण जो है, डाइपोल मोमेंट जो है, जिसको हम लोग म्यू से दर्शाते हैं, राइट, म्यू नेट जो है वो कितना है आपका, शून्य है। बात समझ में आई? तो कौन सा होगा, तो भाई सीधी सी बात है XeF3 की बात हो रही है, ये X बनाओगे, यहां पर F लिखोगे, यहां पर भी F लिखोगे, यहां पर भी F लिखोगे। फिर यदि आप डायपोल मोमेंट की बात करेंगे तो भाई पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, पॉजिटिव से किस तरफ होगा, नेगेटिव की तरफ होगा, ले दे कर सब कैंसिल आउट हो जाएगा। तो म्यू नेट यहां पर कितना आ जाएगा, तो म्यू नेट जो है वो आपका शून्य आ जाएगा। चलो तो म्यू नेट कितना हो गया, तो आपने कहा सर शून्य हो गया। अब तो भाई ये तो इतना सारा पढ़ने के बाद क्लियर ही हो गया कि बात किसकी हो रही है, BF3 की बात हो रही है। X जो है वो आपका क्या हो जाएगा, बोरॉन हो जाएगा, खत्म किया। ठीक है, चलो तो X क्या हो जाएगा, तो भाई बोरॉन हो जाएगा। और X ने क्या बनाया, तो BF3 बनाया। X ने क्या बनाया, बहुत ध्यान से देखिएगा, X, X ने क्या बनाया, BF3 बनाया, ऐसे याद रखोगे इसको। ठीक है, चलो क्रॉस चेक करेंगे, बिल्कुल सही बात। हम चलेंगे अगले वाले पार्ट की तरफ, आइए।
निम्न युग्मों में किसमें दो स्पीशीज समसंरचनात्मक नहीं है? निम्न युग्मों में किसमें दो स्पीशीज जो है वो समसंरचनात्मक नहीं है? अभी तक पूछते थे कि कौन सी दोनों समसंरचनात्मक है, अब पूछ रहे हैं कि कौन सी दोनों नहीं है, तो ये तो और आसान हो जाएगा। कैसे? अरे बहुत सिंपल है, हम सबका जो है क्या बताएगा, सबका जो है हाइब्रिडाइजेशन बताएगा, संकरण बताएगा। चलो PCl4 positive भैया पांच पांच चार चार, ये हो गया भैया sp3, बोलो यस सर। SiCl4 sp3 दोनों का एक समान होगा। PF5 के लिए हम बात करते हैं भैया, यहां पर हो जाएगा sp3d, इसके लिए हम बात करेंगे ये हो जाएगा आपका sp3d2, बस यही आंसर है, एक जैसे हो ही नहीं सकते। L इसका हो जाएगा आपका तीन नौ बारह sp3d2, इसका जो है भी हो जाएगा आपका SiF6 है ना, सिलिकॉन के साथ है नहीं, ये सिलिकॉन के साथ नहीं हो सकता बेटा। या तो यहां पर ऊपर की तरफ जो है आ, क्या आएगा, बहुत ध्यान से देखना, या तो ऊपर की तरफ टू नेगेटिव आएगा, क्योंकि सिलिकॉन के पास होते ही चार इलेक्ट्रॉन है भाई, बख्श दो सिलिकॉन को, सिलिकॉन के पास होते ही चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, छह आबंध कहां से बनाएगा, सल्फर के साथ होगा। चलो आ जाओ, तो ये भी आपका sp3d2 होगा, ठीक है। और यदि आप यहां पर देखोगे देन कार्बन है, कार्बन के पास है चार और दो छह, sp2 यहां पर होगा, sp2 भैया बाजू वाले में भी होगा, तो यही अपना सही आंसर है। एक जैसी संरचना हो ही नहीं सकती, आप सब में देखो हाइब्रिडाइजेशन एक जैसे है बेटा, और यहां पर यदि आप देखेंगे तो हाइब्रिडाइजेशन जो है वो दोनों का डिफरेंट है। हम संरचना भी बना लेते हैं, काहे घबराने का, चलो आ जाओ रगड़ते हैं इस टॉपिक को। PF5 की यदि मैं बात करता हूं भैया, ये लो ये लो ये लो ये लो और ये लो, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, राइट। वहीं के वहीं यदि हम BrF5 की बात करेंगे, ब्रोमीन पेंटाफ्लोराइड की यदि हम बात करेंगे, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी हो जाएगी। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, पहला फ्लोरीन, दूसरा फ्लोरीन, तीसरा फ्लोरीन, चौथा फ्लोरीन, पांचवा फ्लोरीन और इलेक्ट्रॉन पेयर। और मेरे को ये डायग्राम हमेशा कैसा दिखता है, तो भाई मकड़ी जैसा दिखता है। हमेशा ये डायग्राम जो है कैसा दिखता है, तो मकड़िया जैसा दिखता है, मकड़िया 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 जैसा दिखता है। बात समझ में आ गई, खत्म खेल, नोट किया जाए। तो बहुत इंटरेस्टिंग कहानी, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग कहानी है, बात समझ में आ रही है, बोलो यस सर। हलवा क्वेश्चंस प्रैक्टिस के बाद खत्म खेल, नोट करेंगे आप सभी पक्का, बोलो यस सर। हम चलेंगे इसके बाद वाले क्वेश्चन की तरफ। भैया न्यूनतम आबंध कोण वाला अणु कौन सा है, ये हुआ ना सवाल, ये हुआ सवाल, बिल्कुल ये हुआ सवाल, क्योंकि इन सबों में जो है वो क्या दिया हुआ है, बहुत ध्यान से देखना, sp3 हाइब्रिडाइजेशन दिया हुआ है।
इन सब में जो है वो क्या दिया है, तो भैया sp3 हाइब्रिडाइजेशन दिया हुआ है। बात समझ में आ रही है। पर अब मैं सबके जो है क्या बनाने वाला हूं, तो सबकी मैं संरचना बनाऊंगा, ऑटोमेटिकली आपको खेल जो है वो समझ में आ जाएगा। बहुत ध्यान से देखिएगा। देखो बेटा, हम बात करेंगे सबसे पहले सबसे छोटे से स्टार्ट करते हैं, NCl3 से स्टार्ट करते हैं। तो ये आपका N हो गया, बोलो यस सर, ये हो गया आपका N, ये हो गया आपका इलेक्ट्रॉन पेयर, ये हो गया आपका पहला क्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, तीसरा क्लोरीन। फिर बात आती है PCl5 के, PCl3 के, ये हो गया P, ये हो गया इलेक्ट्रॉन पेयर, भैया ये पहला क्लोरीन, ये दूसरा क्लोरीन, ये तीसरा क्लोरीन। थोड़ा बड़े बॉन्ड बनाए होंगे मैंने, ध्यान से देखना। फिर हम बात करेंगे AsCl3 की, दो इलेक्ट्रॉन बनाने थे, बना दिए, थोड़ा इधर। और उसके बाद हम लास्ट में बात करने वाले हैं SbCl3 की, आ, सबसे बड़ा होगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो जैसे जैसे आपके परमाणु का आकार बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे बॉन्ड के बीच की दूरी भी बढ़ती जा रही है। अब देखो सीधी सी बात है भैया, ये वाला क्लोरीन इसके पास में है, ये क्लोरीन इसके पास में, अब क्लोरीन ने एक आबंध तो यहां पर बनाया ना, पर क्लोरीन की अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन यदि आप देखोगे तो कितने हैं, तो भैया सात हैं, एक ने तो बना लिया बॉन्ड, अब बचे छह। तो यहां पर भी छह इलेक्ट्रॉन, यहां पर भी छह इलेक्ट्रॉन, दोनों के बीच में क्या होगा, रिपल्शन होगा। यहां पर भी छह, यहां पर भी छह इलेक्ट्रॉन, इधर पे भी छह, आकर्षण नहीं होगा भाई, प्रतिकर्षण होगा दोनों के इलेक्ट्रॉनों के बीच में। इससे क्या होगा कि ये दूर दूर रहेंगे थोड़े से, और ये जो बॉन्ड होगा इसको अपन बोलते हैं थीटा वन। अब जैसे जैसे ये दूरी, देखो क्लोरीन दूर होते जा रहे हैं, जब दूर होते जा रहे हैं तो प्रतिकर्षण भी कम होता जाएगा, और यहां पर आपका जो थीटा टू होगा, यहां पर कैसा हो जाएगा, तो भैया थीटा थ्री हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका थीटा फोर। अब इतने दूर दूर क्लोरीन है, बात समझ में आ रही है कि प्रतिकर्षण उतना होने वाला है नहीं। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी, देखो भाई दोनों क्लोरीन बहुत दूर दूर है, रिपल्शन या फिर प्रतिकर्षण उतना होने वाला ही नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये जो बॉन्ड होगा ये सबसे कम होगा, न्यूनतम कोण होगा, कम कोण होगा, सबसे कम क्या होगा, तो भाई कोण होगा। बात समझ में आई, सबसे कम क्या होगा, कोण होगा, और ये कैसा होगा, सबसे ज्यादा होगा। बात समझ में आ रही है, चलो खत्म खेल। तो सबसे कम, देखो जितने बड़े बॉन्ड होंगे, सीधे सीधे दिमाग के अंदर फिट कर लो भैया, बॉन्ड की लंबाई यदि बढ़ेगी तो जो कोण बनने वाला है परमाणुओं के बीच में वो कैसा होगा, कम होगा। दिमाग में फिट कर लो, NEET वालों का फेवरेट है।
मतलब NEET वाले वाले जो भी बना क्वेश्चन पेपर बनाते हैं ना, उनका ये पर्टिकुलर टॉपिक इस चैप्टर से, मतलब प्यार है इस टॉपिक से, उनको बात समझ में आ रही है, तो दिमाग के अंदर सेट कर लो भैया, दिमाग के अंदर आप बिल्कुल सेट कर लो। बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है कि जैसे जैसे आबंध की लंबाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे जो आपका कोण है, एंगल है, वो कम होता जाएगा। तो कहां गया, निकल बाहर भाई आंसर हमारा, ठीक है। तो भाई ये रहा आपका SbCl3 जो है, that must be the correct option, ठीक, नोट किया जाए। और सर्वाधिक आबंध कोण वाला कौन सा होगा, बॉन्ड एंगल वाला होगा, तो भैया वो आपका NCl3 है, ठीक है। चलो बढ़िया सवाल था, स्क्रीनशॉट आप सभी लेंगे और हम ना इस कहानी को थोड़ा और आगे लेकर चलेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। इनमें से स्थिरता आपको बतानी है भैया, सीधी सी बात है, ठीक है। स्थिरता जो होती है ना बेटा, कहां लिखूं इसको मैं, इसको मैं लिख देता हूं इधर, इधर लिख देता हूं, ठीक है। देखो भैया सीधी सी बात, आबंध क्रम, आबंध क्रम का कनेक्शन होता है किसके साथ में भाई, स्थिरता के साथ में। हम सब जानते हैं कि क्लोरीन क्लोरीन से एक आबंध बनाता है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन से दो आबंध बनाता है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन से तीन आबंध बनाता है। <coughs> सॉरी, बहुत सिंपल सी कहानी। तो मैं कह रहा हूं भाई, जब तीन रस्सियों से नाइट्रोजन आपस में कनेक्टेड है, तोड़ना मुश्किल है ना, बात समझ में आई? तो जितना ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर होगा, जितनी ज्यादा आबंधों की संख्या होगी, आबंध क्रम क्या है, तो पढ़े लिखे लोग इसको बोलते हैं आबंधों की संख्या। चलो आबंधों की क्या होगी, संख्या होगी। आम आदमी जिसको आबंधों की संख्या कहता है, पढ़े लिखे लोग उसको बोलते हैं आबंध क्रम, bond order. Number of bonds नहीं बोलेंगे, बॉन्ड ऑर्डर बोलेंगे, है ना, बहुत बढ़िया। चलो तो क्या हो जाएगी भाई, तो आबंधों की संख्या, इसको मिटाऊं क्या यहां से, इसको मिटा दो, आबंधों की संख्या, ठीक है। चलो काम की बात पर आते हैं। तो जैसे जैसे आबंधों की संख्या बढ़ती जाएगी, दो परमाणुओं के बीच में जो बॉन्ड है, प्यार है, वो कैसा होता जाएगा भाई, बढ़ता जाएगा। एक दोनों स्ट्रांगली एक दूसरे को अट्रैक्ट करके रखेंगे। बहुत एकदम हलवा वाली बात है। तो आबंध क्रम यदि आपने निकाल लिया सबका, यदि आपने सबका आबंध क्रम निकाल लिया तो ये कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग हो गई। बात समझ में आ रही है, बस कदम के इलाज और निकालते हैं, सबका निकालते हैं। तो जिसका आबंध क्रम ज्यादा होगा उसकी स्थिरता जो है वो कैसी होगी भाई, ज्यादा होगी। सबसे पहले निकालते हैं भैया Li2 नेगेटिव का। चलो Li, Li2 नेगेटिव, इसका निकालेंगे, रुको, Li2 नेगेटिव, और हम किसका निकालेंगे, तो भाई Li2 का निकालेंगे, Li2 का निकालेंगे, और किसका निकालेंगे, तो भाई Li2 पॉजिटिव का निकालेंगे, ठीक है। चलिए कैसे निकालेंगे, बहुत शानदार वाली बात है। देखो देखो एक का बना दे रहा हूं, बाकी सबका आप बना लेंगे फिर इसके बाद, है ना। चलो बेटा, अच्छा ये सब बनाने की जरूरत नहीं है, दो में ही काम चल जाएगा। पी पी तक तो हम जाएंगे ही नहीं। अरे यार धोखा हो रहा है। अच्छा बहुत ध्यान से देखना बेटा, bonding anti bond, bonding anti bonding, electrons को फिल करना शुरू करते हैं, ठीक है। पहला दूसरा one S two two S one होता है, बोलो यस सर, ये पहला ये दूसरा। चलो तो यहां से तो, तो ये पूरा, ये तो पूरा फिल हो जाना है, यहां से ये दोनों ऐसा हो जाएगा। बात समझ में आई। अब मैं कह रहा हूं एल आई नेगेटिव है, अब मैं कह रहा हूं भाई एल आई नेगेटिव है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होगा। बात समझ में आई, खत्म खेल। चलिए अब जैसे यहां पर एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा बढ़ा तो भाई वो इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा। वो इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, तो भाई सीधी सी बात है ऊपर की तरफ जाएगा। बहुत शानदार वाली बात है, ठीक है। अब एल आई टू का बनाते हैं, चलो नीचे का एज इट इज रहेगा, उसको मैं नहीं बना रहा हूं, मैं सिर्फ ऊपर वाला जो पार्ट है वो बना रहा हूं, है ना, क्योंकि इसमें समय बहुत लगता है इस टॉपिक में। चलिए भाई, तो भैया बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी। चलो एल आई की बात करेंगे, यहां से एक, यहां से एक, एक और एक, खत्म खेल, ठीक है। ऊपर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं रहेगा। एल आई प्लस की यदि हम बात करते हैं बबुआ, तो बड़े ध्यान से आप इसको देखने वाले हैं। मैं कह रहा हूं यहां एक इलेक्ट्रॉन, यहां एक इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एक एल आई जो है उससे एक इलेक्ट्रॉन जो है वो बुरा मान के बाहर चला गया है, यहां तो वैसे ही कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। बात समझ में आई। अब यदि हम निकालते हैं बॉन्ड ऑर्डर, क्या निकालेंगे? तो आप बोलोगे सर हम निकालने वाले हैं बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है? ठीक है, तो ये यही होता है आपका आबंध क्रम होता है। इसको मैं यहां पर लिख देता हूं बॉन्ड ऑर्डर, और वो क्या होता है भाई, वन बाय टू बॉन्डिंग के, यानी कि आपके देखो ये नीचे वाली बॉन्डिंग ऑर्बिटल है और ये जो ऊपर वाली होती है ये सारी की सारी आपकी एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल होती है। तो बॉन्डिंग माइनस एंटी बॉन्डिंग वाला जो पार्ट रहेगा, बॉन्डिंग माइनस एंटी बॉन्डिंग वाला जो पार्ट रहेगा, राइट, वो आपका बन जाएगा भाई बॉन्ड ऑर्डर। खत्म खेल। चलो यहां पर निकालते हैं, तो यहां पर बॉन्ड ऑर्डर जो है वो कितना आ जाएगा, बॉन्डिंग के कितने, तो देखो एक दो तीन चार, वन बटे दो, चार माइनस एंटी बॉन्डिंग कितने, तो भैया एक दो तीन, तो ये आ गया आपका कितना आ गया भाई, एक बच्चा पॉइंट फाइव, यार बड़ा ठीक है। अब इसका निकाल लेंगे, है ना, तो इसका आ जाएगा एक दो तीन चार, तो भाई ये वन बाय टू, चार माइनस एक दो, तो भाई ये कितना आ गया, तो बेटा ये आ गया आपका वन, खत्म खेल, ठीक है। ये कितना आ गया, तो भाई वन, ठीक है। अब यहां पर आते हैं, एल आई टू प्लस में आते हैं। चलो तो यहां पर भी हो जाएगा आपका कितना, देखो ये कॉमन है, एक दो तीन माइनस एक माइनस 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 एक दो, ठीक है, तो ये हो गया आपका, तो ये भी आपका हो गया पॉइंट फाइव। कछु गड़बड़ लग रहा है, कछु तो गड़बड़ लग रहा है बबुआ। एक दो तीन चार तीन, पॉइंट फाइव सही है। इसके बाद यहां पर इसके पास होगा आपका एल आई है ना, एल आई टू, तो इसका तो वन होगा, ये फिक्स्ड है, ठीक है जी। एक दो तीन चार, चार में से यहाँ के आपके दो, वन एस टू वाले दो इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये भी सही है। इसका देखते हैं तो भैया एक दो तीन और एंटी बॉन्डिंग वाले आपके दो इलेक्ट्रॉन्स, दो, तीन में से दो गया एक, पॉइंट फाइव। अच्छा चलिए, तो भैया Li2 जो है वो तो सबसे ज्यादा स्थिर होगा, Li2 जो है वो सबसे ज्यादा स्थिर होगा, बहुत सिंपल सी कहानी है, ठीक है। तो इसको तो अपन लिख ही देते हैं एक तरफ, है ना, कि भाई Li2 जो है वो सबसे आगे तो होगा, क्योंकि इसका जो बॉन्ड ऑर्डर है वो कितना है आपका वन है। यहां पर जो आपका आबंध क्रम है, आबंध कोटि जो है वो बेसिकली आपकी एक है। चलो ये तो सबसे आगे होगा, मतलब कि अब मेरे को ये वाला, ये वाला और ये वाला जो ऑप्शन है वो तो गलत हो गया, तो यही सही होगा। पर क्यों यही सही होगा वो भी हम देख लेते हैं। बात समझ में आई कि सर देखिए इसका तो वन है वहां तक ठीक है, <clears throat> इधर वाले का पॉइंट फाइव है, यहां वाले का भी पॉइंट फाइव है, अब इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? तो देखो भैया बहुत सिंपल सी चीज है कि प्रति आबंधन कक्षक यानी कि एंटी बॉन्डिंग कक्षक में यदि इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे तो स्टेबिलिटी कम होगी। एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल की स्टेबिलिटी कैसी होती है भाई? कम होती है। तो इसकी स्थिरता कैसी होगी? कम होगी। उसकी स्थिरता कैसी होगी भाई? ज्यादा होगी। तो Li2 प्लस की स्थिरता ज्यादा और Li2 माइनस की स्थिरता जो है वो कैसी हो जाएगी? तो भैया कम हो जाएगी। तो यदि ये ऑप्शन कहीं पर है बिटवा तो वो बिल्कुल अपना सही जवाब होगा। बात समझ में आ रही है? तो वो अपना क्या होगा भाई? सही जवाब होगा। देखो <clears throat> जब देखो यहां पर वन है, यहां पर पॉइंट फाइव है, बताना बहुत आसान है, पर जब दोनों का ही पॉइंट फाइव बॉन्ड ऑर्डर आ गया, आबंध कोटि आ गई, तब कैसे बताओगे? तो बहुत इंटरेस्टिंग कहानी। इसमें आबंधन वाले इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है, प्रति आबंधन वाले कम है। इसमें प्रति आबंधन वाले इलेक्ट्रॉन्स कितने? एक, दो और तीन है। इसमें सिर्फ दो हैं जो नीचे छुपे हुए हैं, वो हमने बनाए नहीं है। बात समझ में आई? इसीलिए भैया इसकी जो रिलेटिव स्टेबिलिटी होगी वो इससे कैसी होगी? ज्यादा होगी। बहुत शानदार वाली क्लास है, बात है, इसको अपन क्रॉस चेक करेंगे, पर गलत है ये। ग जो है वही क्या होगा भाई? सही होगा। कंप्यूटर महाशय जो है बहुत देर से सवाल कराते कराते थोड़े से जो है परेशान है। बात समझ में आई? वो नहीं होगा बेटा, ग जो है वो बिल्कुल आपका सही होगा। आप स्क्रीनशॉट लेंगे, हम चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को दिमाग के अंदर सेट करेंगे। चलो भैया <clears throat> अणुओं आयनों के निम्न युग्मों में से कौन दोनों नहीं हो सकते? नहीं हो सकते मतलब कि नहीं पाए जाते। <coughs> नहीं हो सकते का मतलब क्या होता है भाई? नहीं पाए जाते, मतलब इसका मतलब क्या है? मतलब बोले तो इसका मतलब क्या भाई, नहीं पाए जाते क्या होता है? बात समझ में आई? जिनकी आबंध कोटि कैसी होती है, आबंध क्रम जो होता है वो कितना होता है? आबंध क्रम बहुत ध्यान से देखना कितना होता है, तो भैया शून्य होता है। कितना होता है? शून्य होता है। जैसे कि आप यदि बात करेंगे He2 की, तो इसमें जितने आबंधन वाले इलेक्ट्रॉन हैं उतने ही प्रति आबंधन वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं। जितने आपके बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही इसमें क्या होंगे, तो भाई एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स होंगे। बात समझ में आ रही है? तो ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो बस हमको वैसी हिंट मिल गई, तो ये भी नहीं पाया जाएगा, <clears throat> ये भी नहीं पाया जाएगा। बात समझ में आई? यहां पर कुल इलेक्ट्रॉन कितने हैं? तो सर चार हैं, He2 है तो कुल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तो चार होंगे। अच्छा यहां पर कुल इलेक्ट्रॉन कितने हैं बताओ जरा। तो आपने कहा सर देखो एक हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है, दो के पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दोनों ही इलेक्ट्रॉन को हमने दान कर दिया, तो भैया यहां पर कुल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? तो ये तो शून्य होंगे। मतलब यही अपना क्या होगा, सही जवाब होगा। एक के पास इलेक्ट्रॉन तो चार हैं, पर जितने बॉन्डिंग में है उतने ही एंटी बॉन्डिंग में, तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा भाई? शून्य आ जाएगा। दूसरे के पास बेचारे के पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है। बात समझ में आई? दो ही प्रोटॉन आपस में मिलकर एक आयन का क्या कर रहे हैं भाई, निर्माण कर रहे हैं। ये दोनों एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे, पाए ही नहीं जाएंगे। मतलब आबंध क्रम या तो शून्य हो या फिर इलेक्ट्रॉन ही ना हो उसके पास में। बात समझ में आई? खेल हो गया खत्म। तो आंसर क्या होगा हमारा? घ होगा। अच्छा सवाल था, कंफ्यूज नहीं होना है, कई बार ये क्वेश्चन जो है JEE वगैरह में पूछा गया है। ठीक है, चलो नोट करेंगे बेटा। हम एक और शानदार वाला क्वेश्चन देखने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। निम्न में से कौन सा अनुचुंबकीय नहीं है? अनुचुंबकीय क्या होता है हमने भी देखा था, क्या? बिल्कुल देखा था, बहुत ध्यान से देखो। अनुचुंबकीय क्या होता है, बहुत ध्यान से देखना। अनुचुंबकीय होता है भैया अंतिम इलेक्ट्रॉन जो है वो अयुग्मित है। यदि आपका अंतिम इलेक्ट्रॉन जो है, अंतिम कक्षा के जो इलेक्ट्रॉन है यदि वो युग्मित है, बात समझ में, तो वो होते हैं आपके प्रतिचुंबकीय, डाई मैग्नेट, डायामैग्नेटिक। और यदि एक इलेक्ट्रॉन पाया जा रहा है अंतिम कक्षा में तो इसको हम क्या बोलते हैं, अनुचुंबकीय। अब वही सवाल है कि निम्न में से कौन सा अनुचुंबकीय नहीं है, मतलब कि प्रतिचुंबकीय है। अरे बाबा, मतलब कि कैसा है, तो भाई प्रतिचुंबकीय। चलो अनुचुंबकीय नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, तो सीधी सी बात की प्रतिचुंबकीय है।
प्रतिचुंबकीय है। बात समझ में आई? अब प्रतिचुंबकीय इसका मतलब क्या हुआ कि सारे इलेक्ट्रॉन जो हैं वो कैसे होंगे, युग्मित होंगे। चलो <clears throat> युग्मित इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है जी, देख लेते हैं। तो प्रतिचुंबकीय तो युग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। अब यदि आपको पता हो तो हम लोगों ने देखो डेफिनेट जो है वो भी बनाया हुआ था इसका, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया यार, बनाया तो था, धोखा हो गया, कहाँ गया, अरे मिल ही नहीं रहा, कोई बात नहीं, नहीं मिल रहा, नॉट टू वरी, यहां बना लेंगे हम लोग, ठीक है। चलो तो युग्मित इलेक्ट्रॉन होने चाहिए सारे के सारे। अब भैया देखो ऐसा है, <clears throat> युग्मित इलेक्ट्रॉन होने के लिए कुल इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो कम से कम सम सम संख्या तो होनी चाहिए। तो ये तो नहीं हो सकता, यहां पर जो आपके इलेक्ट्रॉन है वो सम है ही नहीं, विषम इलेक्ट्रॉन है। H2 प्लस का मतलब ये होगा कि सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होगा। ऑन द सेम वे यदि हम यहां पर भी देखें तो ये भी आपके कैसे होंगे, तो बहुत ध्यान से देखना, इन दोनों में विषम इलेक्ट्रॉन है बेटा, ये दोनों जो है इन सब में क्या है तो भाई विषम इलेक्ट्रॉन्स है। बात समझ में। पर यदि आप इसको देखेंगे तो ये भी कैसा है, बहुत ध्यान से देखना, अनुचुंबकीय भी हम लोगों ने देखा था, बात समझ में। तो ये भी अनुचुंबकीय, पर N2 की यदि आप बात करेंगे तो ये आपका क्या होगा, प्रतिचुंबकीय होगा, डाईमैग्नेटिक होगा। क्यों होगा वो भी हम देख लेते हैं, बहुत ध्यान से देखो। तो यदि मैं यहां पर तीन इलेक्ट्रॉन बनाता हूं, यदि मैं यहां पर भी तीन इलेक्ट्रॉन बनाता हूं, बहुत ध्यान से देखेंगे तो भैया पहले दो डिब्बे, उसके बाद एक डिब्बा, ठीक है। चलिए पहले दो डिब्बे होंगे, उसके बाद क्या होगा, फिर आपका एक डिब्बा होगा। यहां पर पहले दो डिब्बे होंगे, यहां पर एक डिब्बा होगा। सीधी सी बात है, ये पूरा का पूरा जो है यहां पर कैसा हो जाएगा, भर जाएगा। इस लास्ट वाले को यदि आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि सर यही होगा ना, नाइट्रोजन है, बोरॉन का ट्रेंड को फॉलो करेगा, नीचे दो डिब्बे होंगे, ऊपर एक डिब्बा होगा। यदि आप ऑक्सीजन फ्लोरीन की बात करेंगे, नीचे एक डिब्बा होगा, ऊपर दो डिब्बे होंगे। डिब्बे का मतलब पढ़े लिखे लोग कक्षक बोलते हैं, डिब्बे को पढ़े लिखे लोग कक्षक बोलते हैं। चलो भैया ठीक, अंतिम कक्षा के इलेक्ट्रॉन देखो, अंतिम कक्षक के आप यदि इलेक्ट्रॉन देखेंगे आपको क्या मिल रहे हैं भाई, युग्मित। ये किसकी बात कर रहे हैं हम, N2 की बात कर रहे हैं, युग्मित इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं। क्या मिल रहे हैं तो भैया युग्मित इलेक्ट्रॉन आपको मिल रहे हैं। खेल खत्म। ये आपका क्या हो जाएगा भाई, आंसर हो जाएगा प्रतिचुंबकीय। बात समझ में आ गई। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से कहानी जो है यहां पर आकर क्या होती है भाई, खत्म होती है। हमने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। कहां से, तो भाई chemical bonding यानी कि अध्याय क्रमांक चार से। ये वो सारे क्वेश्चन थे जो आपके स्कूल में पूछे जाते हैं, जिनसे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते हैं, जो JEE में पूछे जाते हैं, NEET और सीयूईटी जैसी परीक्षाओं में भी पूछ लिए जाते हैं। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। सारे क्वेश्चंस को बढ़िया से देखना है, सबके कॉन्सेप्ट को हमने बढ़िया से कवर किया हुआ है। यदि कहीं कोई दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स में जाकर अपना डाउट जो है वो हमसे आपको पूछना है। और इसके बाद हम इसके बाद वाला जो अध्याय होगा उसे शुरू करने जा रहे हैं, जो कि आपको मिलने वाला है आपके अपने फेवरेट एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे। Hindi medium वालों के लिए magnet brains Hindi medium, English medium students के लिए Magnet Brains, राइट। और क्या क्या मिलेगा तो भैया सीधी बात ये कि आपको जाना पड़ेगा गूगल पे, सर्च करना पड़ेगा Magnet Brains. यदि आप इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं आप प्लीज यहां पर क्लिक कीजिए, नर्सरी से लेकर बारहवीं तक। यदि आप Hindi medium स्टूडेंट्स हैं आप नीचे वाले पोर्शन में क्लिक करके आपकी जो भी बोर्ड है, सारी हिंदी बोर्ड्स को, सारी Hindi medium बोर्ड्स को बेसिकली हमने क्या किया हुआ है भाई, कवर किया हुआ है। साथ साथ में आपको बुक्स और ई बुक्स भी अवेलेबल है, जिसकी जो लिंक है वो कहां पर गिवन है तो भाई डिस्क्रिप्शन में गिवन है। तो स्टूडेंट्स बढ़िया तरीके से अपने को देखना है, यदि कहीं पर कोई डाउट आता है तो उसको आपको पूछना है। और बने रहिए Magnet Brains Hindi Medium के साथ। Thank you so much, जय हिंद।